हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है हमारी क्लास में। My name is Abhijeet Mishra, I am your G educator. आप देख रहे हैं हमारी क्लास करंट अफेयर शो। कैसे हैं आप लोग दोस्तों? आई होप कि आप अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और खूब पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों डेट है आज फोर्थ नवंबर, फोर्थ अक्टूबर, और हमारे पास कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन है, हम सारे इन्फॉर्मेशन की बात करेंगे आपसे। बने रहे हमारे साथ दोस्तों, और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए। वो सारे बच्चे जो ऑनलाइन हैं और जो सारे बच्चे जो ऑफलाइन हमारी क्लास देखते हैं, इससे आपको कुछ जाता नहीं है, बट हमें मोटिवेशन मिलता है। और जब हम मोटिवेट होंगे भाई तो आपको अच्छा कंटेंट मिलेगा, वाइसे वर्षा है भाई, है ना? ठीक है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ठीक दोस्तों, शुरुआत करते हैं अपने सेशन की, और हमारे पास आपके लिए कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन है तो देखते हैं गाइस। तो हमेशा की तरह आज दोस्तों स्टार्टिंग करेंगे हमेशा की तरह मोटिवेशनल कोट के साथ। और जो हमारा आज का मोटिवेशनल कोट है, देखिए लिखा हुआ है, consistency is what transform average into excellence. यानी दोस्तों मेरे ख्याल से जब हम लोग तैयारी करने के लिए आते हैं, हर एक बच्चा एवरेज ही होता है। मतलब ये मेरा दस साल का एक्सपीरियंस है, कोई बहुत एक्स्ट्रा टैलेंटेड होता ही नहीं, सब एवरेज होते हैं, पहली बार तैयारी करते रहते हैं। अब दो तरह के बच्चे होते हैं, एक वो एग्जाम आने पर पढ़ाई करते हैं फिर छोड़ देते हैं, एग्जाम आता है पढ़ाई करते हैं छोड़ देते हैं, तो उनके सिलेक्शन चांसेस कम रहते हैं। और ऐसा बच्चा जो हमेशा लगा रहता है, फॉर एग्जाम्पल उसे पता है आगे आने वाला exam S B I P O का है, क्लरिकल का है, ठीक है, मे भी शायद हमारा सिलेक्शन प्री में नहीं हुआ ग्रामीण बैंक में, या फॉर एग्जाम्पल नेशनलाइज बैंक में नहीं हुआ, तो हम बैठे नहीं रहेंगे ना, हमें कॉन्टिन्यूस लगे रहना है दोस्तों। बस हमें इतना प्रयास करना है कि जो आज हमने पढ़ा है, कल जो हमारा फ्यूचर प्लान है वो और उससे अच्छा हो, डे बाय डे इंप्रूवमेंट दोस्तों, और डे बाय डे कंसिस्टेंसी। तो ये एक ऐसी चीज़ होती है बेटा जो एवरेज को एक्सेलेंस में कन्वर्ट कर देती है। और ये आप मानेंगे, जो बच्चे मुझे देख रहे हैं, जो तैयारी कर रहे हैं पाँच छः महीने, एक साल, दो साल से, आप स्टार्टिंग में कैसे थे और आज आप कैसे हैं, और ये आपने ही किया दोस्तों। फॉर एग्जाम्पल कल ग्रामीण बैंक पीओ का मार्क्स आया, बहुत सारे बच्चों ने मुझे कॉल किया, बहुत सारे बच्चों ने मुझे मैसेज किया कि सर जीए में इतने मार्क्स हमारे आए और आपको हमने फॉलो किया था, बड़ा अच्छा हुआ। मैं हमेशा उनसे बोलता हूँ कि देखो ये मेरा कोई प्रयास नहीं है, ये आपकी अपनी मेहनत है। अगर मैं पढ़ाऊँ आप पढ़ो ही ना, कोई फ़ायदा नहीं है। आप मुझे फॉलो करते हैं, इट्स ओके, आप किसी को फॉलो कर सकते थे, लेकिन ये आपकी अपनी कंसिस्टेंसी थी, आपने कॉन्टिन्यूस पढ़ा और आप मार्क्स अच्छे लेकर आए। दोस्तों ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने मुझे कॉल किया, जो नए बच्चे थे, मुझे मालूम भी नहीं, उनके एक नंबर, दो नंबर, ढाई नंबर आए बस ये। और वास्तव पर ऐसा नहीं था, पेपर पेपर डीप था, आपको नॉलेज होनी चाहिए हर चीज़ की, आप कर ले जाओगे आराम से। तो मैं बस आपसे यही बोलता हूँ कि यही गेम चेंजर है दोस्तों। एक बच्चा पता है सेवेंटी वन मार्क्स पाया है, सेवेंटी वन मार्क्स, उसके जीए में एक मार्क्स है केवल, कट ऑफ तो निकल गया उसका। लेकिन दोस्तों सोचिए अगर उसके मार्क्स बारह पंद्रह होते तो।
डेफिनेटली वो फाइट में होता है दोस्तों, है ना। तो वही मैं कह रहा हूँ कि जीए को हम थोड़ा हल्का लेते हैं, बट दोस्तों इसे पढ़ना पड़ेगा, कंसिडर रहना पड़ेगा बेटा, क्योंकि हमें सिलेक्शन लेना है और एग्जाम में सिलेक्शन आपका जो होता है वो मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जीए सबके मार्क्स से होता है, ठीक है। चलिए भाई लोग, तो शुरू करते हैं अपना सेशन आज का दोस्तों। और हमारे पास आपके लिए कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन है देखिए दोस्तों। पहली इन्फॉर्म, अच्छा दोस्तों आपके लिए इन्फॉर्मेशन है, चूंकि क्लरिकल मेंस का एग्जाम है और आगे आने वाला State Bank of India PO भी है, क्लरिकल भी है दोस्तों, तो हमने आज हमारी टीम ने आपके लिए महामैराथन शुरू किया है। महामैराथन मतलब दोस्तों बारह घंटे क्लास होगी, जिसमें मैं, Puneet sir, Arun sir, Vishal sir सब पढ़ाएंगे आपको। मेरा टाइम दोस्तों क्या है, तो मेरी टाइम है बारह बजे से, तो बारह बजे से आप मुझे फॉलो कर सकते हैं जीए के लिए, जहां पर हम बात करें current affairs की। आपका अच्छा रिवीजन हो जाएगा। क्वेश्चन मैंने खुद सेलेक्ट किए हुए हैं, आप आइए इस क्लास में, आपको फायदा मिलेगा एग्जाम में, ये मेरा वादा है आपसे, ठीक। टाइमिंग क्या है, बारह बजे। बारह बजे bankers way चैनल पे आपकी क्लास होगी मैराथन जीए की दोस्तों, ठीक है। चलिए भाई, तो भाई शुरुआत करते हैं अपने सेशन की आज। तो हमारे पास इंफॉर्मेशन जो है वो रैंकिंग, रिपोर्ट और इंडिसेस से स्टार्ट होगी। कुछ बच्चों का मुंह बनने वाला कि अरे यार आज तो फिर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, और वास्तव में मुंह बनना चाहिए। जो हमारी पहली इंफॉर्मेशन है वो डेटा वाली इंफॉर्मेशन है। देखिए दोस्तों क्या बोला गया, क्या बोला गया, Indian elderly to make up twenty percent of the population by दो हज़ार पचास। ये रिपोर्ट आई है यूएनएफपीए की दोस्तों। UNFPA, United Nation Fund for Population Control दोस्तों, इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, ठीक है। यूएनएफपीए दोस्तों, इसने अपनी रिपोर्ट में क्या बोला कि दो हज़ार पचास आते आते भारत में जो पॉपुलेशन होगी उसमें बीस परसेंट पॉपुलेशन होगी एल्डरली की, मतलब बुजुर्ग लोगों की। यानी भारत में बीस परसेंट पॉपुलेशन बुजुर्गों की होगी। अस्सी परसेंट ठीक है आप वयस्क होंगे या फिर फॉर एग्जांपल आप बच्चे होंगे, आप जवान होंगे, लेकिन बीस परसेंट बुजुर्ग लोग होंगे भारत की पॉपुलेशन में। ये बोला है यूएनएफपीए ने, ठीक है। आइए पूरी इंफॉर्मेशन क्या है देखते हैं हम लोग, क्या है बोला क्या है देखो दोस्तों। तो इंफॉर्मेशन में क्या है दोस्तों, what is the name of report, ठीक है, India ageing report 2023, India ageing report 2023 publish by the United Nation Population Fund, इन्होंने दोस्तों, ठीक है, यूएनएफपीए, इसका हेडक्वार्टर कहां पे है, न्यूयॉर्क में है। तो India ageing report 2023, India ageing report 2023 publish by the UNFPA, ठीक है। अब इन्होंने क्या बोला बेटा वो देखिए, तो, तो हाईलाइट ऑफ द रिपोर्ट में क्या बोला गया भाई साहब, the elderly population in India is likely to double by 2050 according to the India ageing report publish by the UNFPA, ठीक। तो पहले स्लाइड में वही इंफॉर्मेशन हम जानते हैं, इंडिया एजिंग रिपोर्ट आई है दोस्तों तेईस की, इसमें क्या बोला गया कि 2050 आते आते भारत में जो बुजुर्ग लोग हैं इनकी संख्या 20% हो जाएगी। किसने बोला है, यूएनएफपीए ने बोला है। कहां बोला है, इंडिया एजिंग रिपोर्ट में बोला है दोस्तों। तो पहले इंफॉर्मेशन क्लियर है मेरे ख्याल से, आगे बढ़ते हैं।
फिर देखिए, according to the report the share of older person over the age of 60 साल in India will double from 10.5% as of July 2022, ठीक, to 20.8% in the 2050 with the absolute number of the 347 million दोस्तों। सिंपल है, जो जो हिंदी वाले भाई बहन हमारे हैं डरे नहीं। देखिए यहाँ क्या बोला गया कि 2022 में, जुलाई की बात कर रहे हैं, जुलाई 2022 में हमारे इंडिया में टोटल पॉपुलेशन में 10% है ना, आई थिंक 10.5, तो 10.5% जो लोग हैं वो एल्डरली लोग हैं, मतलब जिनकी एज 60 साल से ऊपर है। लेकिन दोस्तों 2050 आते आते इनकी संख्या हो जाएगी 20.8%, ठीक है। ये तो है परसेंटेज में, और अगर नंबर्स की हम बात करें तो 347 मिलियन लोग जो होंगे वो 60 साल से ऊपर हो। मैं भी हो जाऊंगा क्या? <laughs> ठीक है, आप लोग भी देख लो, आप लोग होते हो कि नहीं होते हो गाइस, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको देना है। फिर समझ लीजिए क्या बोला गया कि 2022 में भारत की टोटल पॉपुलेशन में 60 साल से ऊपर जो लोग हैं उनकी संख्या 10.5% है, जो 2050 आते आते इनकी संख्या 20.8% हो जाएगी, ठीक है। नंबर्स की बात करें तो 347 मिलियन लोग एल्डरली लोग होंगे भारत में, ठीक है। एक इन्फॉर्मेशन ये, ठीक भाई लोग, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, the projection indicate that during 2022 से 50 the overall population of India will grow by 18% only, while the older population will grow by the 134%. अब देखो क्या बोला गया, यानी कि हम पॉपुलेशन ग्रो की बात करें तो 2050 आते आते भारत की पॉपुलेशन 18% बढ़ेगी, लेकिन दोस्तों एल्डरली पीपल इनकी पॉपुलेशन बेटा वन, वन थर्टी फोर परसेंट, एक सौ चौंतीस परसेंट बढ़ेगी। भारत की पॉपुलेशन बढ़ेगी 18% और इनकी संख्या पॉपुलेशन बढ़ेगी 134%। काफी ड्रास्टिक ये बढ़ोतरी है ना भाई। तो यहां पर परसेंटेज इंक्रीज की बात हुई, ठीक है, सिंपल सी इंफॉर्मेशन है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, अब देखिए नेक्स्ट इंफॉर्मेशन। अच्छा, during the same period the population of person age 80 plus year will grow 279%। ठीक है दोस्तों, यानी अगर 2022 से हम 50 की बात करें, हमने क्या बोला, इंडिया की पॉपुलेशन बढ़ेगी 18% और ऐसे व्यक्ति जिनकी एज 60 साल प्लस है उनकी पॉपुलेशन बढ़ेगी 134%। उसी से उसी टाइम पर जो ऐसे लोग जिनकी एज 80 साल ऊपर है इनकी पॉपुलेशन बढ़ेगी 279%। तो क्या ये केवल इंडिया में होने वाला है? एक मिनट देखते हैं, ठीक है दोस्तों। देखो अब गाइस हम बात करेंगे ग्लोबल लेवल पे, क्या बोला गया, ओवर द नेक्स्ट 3 डिकेड दोस्तों, मतलब 30 साल हम मान रहे हैं, मतलब वही तो 22 से 50, ठीक, the number of older person world wide, अब बात हुई ग्लोबल लेवल की, इज एक्सपेक्टेड टू डबल दोस्तों, ठीक है। हमारे भारत में दोस्तों कितना बढ़ रहा है, हमारे भारत में भी डबल हो रहा है, यहाँ भी डबल हो रहा है ग्लोबल में।
तो भाई क्या बोला गया कि ग्लोबल लेवल पे डबल हो जाएगी टू 2.1 बिलियन बाई 2050, यानी गाइस 2050 तक अगर पूरे विश्व की हम बात करें तो पूरे विश्व में बेटा एल्डरली पर्सन संख्या बढ़ेगी, डबल हो जाएगी मतलब, और कितनी हो जाएगी 2.1 बिलियन दोस्तों बाई 2050, with the share rising to 22% of the total population. यानी दोस्तों पूरे दुनिया की पॉपुलेशन में एल्डरली लोग की पॉपुलेशन होगी सा-, अ, कितनी होगी, बाईस परसेंट, ट्वेंटी टू परसेंट यहाँ पर बोला गया, और यहीं पर हमारी इंफॉर्मेशन खत्म हो जाएगी। ठीक है गाइस, तो आपने क्या पढ़ा ध्यान से देखिए, ज़्यादा टफ नहीं है, सिंपल सा पॉइंट है, एक बार हम रिवाइज करते हैं तो हमें क्लियर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, रिवाइज हमें कैसे करना है बेटा, देखिए सबसे पहले what is the name of report, इसे हमें ध्यान देना है। तो भाई रिपोर्ट का नाम क्या है दोस्तों, रिपोर्ट का नाम है इंडिया, ठीक है, India ageing, ageing age, India ageing report, ठीक है, 2023। ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, किसने इस रिपोर्ट को पब्लिश किया है दोस्तों, तो publish by the, publish by the UNFPA, UNFPA, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे दोस्तों, न्यूयॉर्क में। ठीक है, इसने पहले पॉइंट में क्या बोला दोस्तों, इसने पहले पॉइंट क्या बोला है कि भाई इंडिया की जो पॉपुलेशन है, ठीक है, वो 2050 एल्डरली पॉपुलेशन 50 आते आते डबल हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, डबल हो जाएगी। पहले में यही बोला गया दोस्तों। ठीक है, दूसरे में क्या बोला गया कि अगर हम जुलाई की बात करें, जुलाई 2022, ठीक है, इस तो जो जो एल्डरली होगा बेटा, इनकी संख्या भारत में करीब 10.5% है। ठीक है, इस और 2050 आते आते इनकी जो संख्या हो जाएगी मतलब वो 20.8% हो जाएगी हमारी टोटल पॉपुलेशन। यही बोला गया दोस्तों। तीसरे स्लाइड में क्या बोला गया दोस्तों, तीसरे में देख लो एक बार, आ, ये हो गया, ये जो हमने बात की दोस्तों, ठीक है, हाँ 347, ये हम भूल गया, चलो कोई बात नहीं, ठीक है दोस्तों। और नंबर की बात करें तो इनकी संख्या हो जाएगी 347 मिलियन दोस्तों, मिलियन में इनकी संख्या हो जाएगी, इसे भी याद करना है हमको। ठीक है, अब थर्ड स्लाइड में क्या बोला गया था, ये देखिए क्या बोला गया बेटा कि अगर हम बात करते हैं फॉर एग्जाम्पल देखो, तो 2050 आते आते भारत की पॉपुलेशन 18% इंक्रीज होगी, और जो बेटा एल्डरली लोग हैं इनकी पॉपुलेशन 134% इंक्रीज होगी दोस्तों। ये हमारी तीसरी इंफॉर्मेशन बोल दी गई। ठीक है, इस चौथे में क्या बोला गया देखिए, चौथे में, हाँ ड्यूरिंग द सेम पीरियड दोस्तों, हाँ अच्छा ड्यूरिंग द सेम पीरियड बेटा अगर ऐसे लोग की बात करें जिनकी पॉपुलेशन, जिनकी एज एटी प्लस है, तो बेटा इनकी संख्या में 279 था, एक minute I am not sure, तो सॉरी टू सेवेंटी, हाँ टू सेवेंटी नाइन, इनकी संख्या बेटा इतने परसेंट बढ़ेगी, तो ये बात बोली गई। ये हमारी चौथी स्लाइड में इंफॉर्मेशन थी ये। अब दोस्तों वर्ल्ड की बात करते हैं। हाँ दो दोस्तों पांचवें में क्या बोला गया, अगर हम ग्लोबल लेवल की बात करें तो भाई ग्लोबल लेवल में भी भाई 2022 से अगर हम 50 की बात करें, ठीक है, तो इस टाइम पीरियड में ग्लोबल लेवल में भी एल्डरली लोग जो लोग हैं उनकी संख्या डबल हो जाएगी दोस्तों, डबल हो जाएगी। और डबल होकर 2.1 बिलियन लोग ऐसे होंगे जिनकी एज 60 साल से ऊपर होगी, और पूरे वर्ल्ड पॉपुलेशन का 22% पॉपुलेशन इनका दोस्तों होगा। यही तो पढ़ा हमने, ठीक है। देख लीजिए आप लोग फिर से पूरी इंफॉर्मेशन आप देख लीजिए दोस्तों। India ageing report 2023 release by the UNFPA, क्या बोला गया कि the elderly population India is likely to double by 2050। किसने बोला गया? इंडिया एजिंग रिपोर्ट में, पब्लिश बाय द यूएनएफपीए, ठीक है। फिर क्या बोला गया देखिए, तो the share of the older person जिनकी साठ साल से ऊपर है दोस्तों will double from 10.5% से जुलाई 22 से 20.8% 50 तक, और संख्या 347 मिलियन। फिर बेटा क्या बोला गया है, अगर हम जब 22 से 50 की बात करें तो दोस्तों इंडिया की पॉपुलेशन 18% ग्रो होगी, लेकिन इनकी पॉपुलेशन 134% ग्रो होगी, ठीक है। During the same period population of person age 80 plus year, इनकी संख्या 279% ग्रो होगी दोस्तों। फिर बेटा क्या किया कि भाई अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करें तब भी दोस्तों डबल हो जाएगी संख्या, कितनी हो जाएगी 2.1 मिलियन। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं शेयर की तो 22% पॉपुलेशन ये रहेगी। तो मेरे ख्याल से आप लोग को ये इंफॉर्मेशन क्लियर हो गई होगी दोस्तों। एक बार प्लस वन कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ जाएंगे अपने नेक्स्ट इंफॉर्मेशन पे। रिवीजन करने के लिए ऐसे हमारे सामने स्लाइड है, ठीक है। चलिए गाइस, तो ये हमारी पहली इंफॉर्मेशन थी जो हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया बेटा। आगे बढ़ते हैं अब नेक्स्ट इंफॉर्मेशन दोस्तों। तो हमारा नेक्स्ट सेगमेंट है फ्रॉम द अपॉइंटमेंट सेक्शन से, जहां पर हम बात करेंगे हमारी पहली इंफॉर्मेशन। देखिए तो South Indian Bank appoint Mister P R Seshadri as the MD and CEO. हालांकि ये इंफॉर्मेशन पहले आ चुकी थी हमारे पास, लेकिन अपॉइंटमेंट अभी हुआ है दोस्तों, ठीक है। साउथ इंडियन बैंक की हम बात कर रहे हैं, तो साउथ इंडियन बैंक ने मिस्टर पी आर शेषाद्री को अपना एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया है साउथ इंडियन बैंक ने। और रिप्लेस होना बेटा कौन? मुरली रामाकृष्णन रिप्लेस होना है दोस्तों। P R Seshadri MD and CEO बने हैं साउथ इंडियन बैंक के, ये मुरली रामकृष्णन को रिप्लेस करेंगे। पहली इंफॉर्मेशन हमारे पास, ठीक है। अच्छा, साउथ इंडियन बैंक दोस्तों हेडक्वार्टर त्रिशूर केरला में है। एक्सपीरियंस नेक्स्ट जनरेशन बैंकिंग इनकी टैगलाइन है। एस्टेब्लिशमेंट ईयर 1928 है। टैगलाइन और हेडक्वार्टर जरूर देखें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Recent appointment in the banking sector दोस्तों, फॉर एग्जांपल हमने कल आपको पढ़ाया था अमित झिंगरन के बारे में। ये एमडी एंड सीईओ बने बेटा एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस।
मिस्टर के एन मधुसूदन दोस्तों, ये अपॉइंट हुए part time chairman of the Dhanlaxmi bank. Pankaj Sharma ये chief strategy and transformation officer बने यस बैंक के। Manish Jain Yes Bank country head wholesale banking. M Rao ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के डिप्टी गवर्नर थे, इन्हें एक साल का मिला एक्सटेंशन। ये सब आपने पढ़ा हुआ है गाइस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हमने कल भी आपसे डिफेंस की बात की थी, आज भी हम डिफेंस की बात करेंगे बेटा। देखिए लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन ये बने हैं बीआरओ चीफ, और ये बेटा इंपॉर्टेंट न्यूज है, ठीक। बीआरओ बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, यानी गाइस आर्मी का वो डिवीजन जो कि बेटा हमारे डिफेंस फोर्सेस के लिए रोड बनाती है, बीआरओ दोस्तों, हाँ, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन आपने सुना होगा, ठीक है। तो लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन ये बने हैं न्यू बीआरओ चीफ, ठीक है। देखिए दोस्तों नाम क्या बेटा इनका, नाम है लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन। ये क्या बने हैं, अट्ठाईसवें अट्ठाईसवें DG of the border road organisation. ये रिप्लेस करेंगे लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी जी को दोस्तों, ठीक है। तो हम बीआरओ की बात कर रहे थे गाइस, तो बेटा नाम क्या है इनका, लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन। ये अट्ठाईसवें डीजी बने और अट्ठाईसवें नंबर रखना, हाँ, बीआरओ के दोस्तों। ये रिप्लेस करेंगे राजीव चौधरी जी को। ये एक अच्छी इंफॉर्मेशन है, एग्जाम में पक्का ही आ सकती है दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए दोस्तों, तो रिसेंट डिफेंस अपॉइंटमेंट्स, फॉर एग्जांपल हमने कल आपको पढ़ाया था वाइस एडमिरल तरुण सोबती, ये पॉइंट हुए deputy chief of the naval staff, याद है। विवेक भसीन दोस्तों, ये पॉइंट हुए थे fourteenth director of Bhabha atomic research centre BARC. Payal Chhabra ये पहली वुमेन सर्जन बनी है बेटा to join the elite para special forces of the Indian army. Rahul Naveen incharge director of enforcement directorate. Major general Ignatius Dellers Flora additional DG of the military nursing services, ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो हमारा ये भी सेगमेंट कंप्लीट। हम आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे banking फाइनेंस एंड इकोनॉमी की दोस्तों। जहां पे पहली इंफॉर्मेशन देखिए गाइस, यहां पर हम क्या बात करेंगे, यहां पर हम बात करेंगे आईपीओ की दोस्तों। जो नए बच्चे हैं ध्यान से सुने, आईपीओ इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, जब कोई कंपनी पहली बार शेयर मार्केट में जाती है और शेयर इशू करती है फंड रेज करने के लिए, शेयर बेचती है अपना पहली बार। जब कोई कंपनी पहली बार अपना शेयर बेचती है, इसे हम क्या बोलते हैं, आईपीओ। दोस्तों क्या बोला गया, इंडिया इनकॉर्पोरेशन, मतलब बेटा Indian company raises rupees twenty six thousand crore rupees through the IPO in the first half दोस्तों। हाँ, यानी गाइस हमारे देश के पहले छह महीनों के हालात हमको बताए जा रहे हैं। पहले छह महीने मतलब अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ठीक है। तो पहले छह महीने में हमारे देश में जो कंपनीज हैं जिन्होंने आईपीओ किया, तो हमारी कंपनीज ने टोटल छब्बीस हजार करोड़ रुपए मार्केट से जुटाए हैं दोस्तों। Twenty six thousand crore rupees market से जुटाए हैं थ्रू द आईपीओ। पूरी इंफॉर्मेशन ध्यान सुनिए। हाँ देखिए।
क्या बेटा बोला गया है? After slow start to the financial year, initial public offering got a boost in the month of the September when rupees 12,000 crore rupees were raised through this route दोस्तों। ठीक है तो बेटा क्या बोला गया, देखिए ध्यान सुनना, यानी गाइस अगर ये यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि फाइनेंशियल ईयर जब शुरू हुआ, अप्रैल की बात करें, अप्रैल मई जून दोस्तों, तो उतना ज्यादा सपोर्ट नहीं मिला। कंपनीज ने आईपीओ किया बट उतना फायदा नहीं मिला, उतना पैसा नहीं मिला। लेकिन सितंबर आते आते फायदा मिला है, यानी पूरे छह महीने में हमारी इंडियन कंपनीज ने आईपीओ से छब्बीस हजार करोड़ रुपए जुटाए। लेकिन अकेले अगर हम बात करते हैं सितंबर मंथ की, तो उसमें बारह हजार करोड़ रुपए आए हैं दोस्तों। टोटल छह महीने में छब्बीस आए हैं, अकेले सितंबर में बारह हजार करोड़ रुपए आए हैं दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई। The first half of the financial year saw over rupees twenty six thousand crore rupees being raised. तो भाई मालूम ही है भाई, पहले छह महीने में हमारी इंडियन कंपनीज ने छब्बीस हजार करोड़ रुपए करीब जुटाए हैं दोस्तों। फिर क्या बोला गया, almost fifty percent of them took place in, जो अभी तो मालूम चला, अभी तुमने पढ़ा भाई कि पचास परसेंट तो केवल केवल सितंबर मंथ में आया है। तो क्लियर है हमको, आगे बढ़ते हैं। This was substantially less than the first half of the financial year तेईस। अब अब तुलना कर रहे हैं पिछले साल से, मतलब अगर हम दो हज़ार बाईस तेईस के पहले छह मंथ की बात करें बेटा, तो क्या बोल रहे हैं कि बाईस तेईस के पहले छह महीने में हमारी इंडियन कंपनी ने छत्तीस हजार करोड़ रुपए उठाए थे। ठीक है, यानी कंपैरिजन देखिए, अगर हम दो हज़ार बाईस तेईस को चौबीस से यहाँ मतलब बाईस तेईस को तेईस चौबीस कंपैरिजन है, तो यहाँ क्या बोला गया कि छब्बीस हजार करोड़ रुपए हमने उठाए हैं। और फिर क्या बोला गया कि पिछले फाइनेंशियल ईयर में हमने छत्तीस हजार करोड़ उठाए थे। लेकिन ये तो बताइए कि पिछले फाइनेंशियल ईयर में एलआईसी अकेले थी, पिछले पिछले फाइनेंशियल ईयर में, पिछले फाइनेंशियल ईयर में छह महीने में जो एलआईसी थी उसने मार्केट से अकेले इक्कीस हजार करोड़ उठाए थे। अगर एलआईसी ना होती तो हाल बुरा होता। ये मैं इसकी बात कर रहा हूं, मैं आपको समझा रहा हूं ऐसा क्यों हुआ था। दो हज़ार बाईस तेईस के पहले छमाही में ऐसा क्या हो गया था कि हमारी इंडियन कंपनी ने थर्टी सिक्स थाउजेंड करोड़ रुपए उठाए थे। तो बेटा था इसलिए हुआ था क्योंकि दैट टाइम पर एलआईसी आई थी और एलआईसी ने अकेले मार्केट से ट्वेंटी वन थाउजेंड सीआर बेटा उठाए थे। तो पिछले साल एलआईसी का सपोर्ट मिल गया था, इस साल इतनी बड़ी कंपनी आई नहीं है, फिर भी हमने अच्छा किया अगर देखा जाए मार्केट दोस्तों तो। हाँ चलिए, तो वो बताया भी गया कि however they there were two marquee offering, मतलब जो अच्छे ऑफर थे एलआईसी दोस्तों twenty one thousand crore rupees and Delhivery, Delhivery company जानते हैं आप लोग, इसने पांच हजार दो सौ पैंतीस करोड़ रुपए उठाए थे ड्यूरिंग दिस पीरियड। ये बात हो रही है बाईस तेईस की।
ये बात हो रही, ये केवल आपको समझा रहे हैं कि क्यों ऐसा हुआ है दोस्तों, कि पिछले साल दो ही कंपनी इनकी देखो तो बेटा दो ही कंपनी ने करीब करीब छब्बीस हजार उठा लिए थे दो ही कंपनी ने। तो यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन दी जा रही है कि ऐसा क्यों हुआ था, तो ये डेटा आप देख लीजिएगा एक बार बस, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी इंफॉर्मेशन कंप्लीट होती है, फिर भी आपको मैं एक्सप्लेन करता हूँ फिर से दोस्तों। हाँ देखिए, तो फिर से गाइस समझते हैं हम लोग यहाँ बेटा क्या बोला गया। तो यहाँ पर फर्स्ट हाफ की बात हुई है। फर्स्ट हाफ का मतलब बेटा क्या हुआ, पहला छह महीने दोस्तों, यानी हम 2023-24 की बात कर रहे हैं, तो 23-24 का मतलब दोस्तों अप्रैल से होती है, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर। तो बेटा क्या बोला गया कि इस टाइम पीरियड में हमारे देश में जो इंडियन कंपनीज हैं जिन्होंने मिलजुल के आईपीओ किया है दोस्तों, तो हमने आईपीओ से करीब छब्बीस हजार करोड़ रुपए फंड रेस किए हैं दोस्तों। हाँ, फिर बेटा क्या बोला गया कि शुरुआत अच्छी नहीं थी, शुरुआत अच्छी नहीं थी, लेकिन अकेले सितंबर मंथ की बात करें तो 50% कैपिटल तो हमने इस मंथ में ही उठा लिया, ये बोला गया दोस्तों। फिर क्या बोला गया, अगर हम 2022-23 से कंपैरिजन करें तो पहले छह महीने में हमने करीब छत्तीस हजार करोड़ रुपए रेस किए थे आईपीओ से, लेकिन इस साल ये संख्या कम हो गई है दोस्तों, सॉरी ये संख्या कम हुई है और हमने यहाँ पर छब्बीस हजार करोड़ रुपए उठाए। ये इंफॉर्मेशन पढ़ाया गया बस आपको। हाँ, ये बताया गया कि ऐसा यहाँ पे क्यों हुआ था, क्योंकि एलआईसी और डिलीवरी ये दो कंपनी ने मिलकर ही करीब करीब छब्बीस हजार सीआर उठा लिए थे, तो इसलिए ये नंबर काफी बड़ा है। ये नंबर भी छोटा है लेकिन छोटा है, लेकिन अगर कोई ऐसी कंपनी आती जैसे एलआईसी आई थी फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लो कोई बड़ी कंपनी आती जैसे फॉर एग्जाम्पल ओएनजीसी आया थी, गेल आया थी, तो कहानी बदल जाती इस महीने में। ठीक है, कोई बात नहीं। तो ये पॉइंट हमारे सामने था, इज that clear? देख लीजिए आप लोग, कुछ भी और नहीं पढ़ना है, सब वही इंफॉर्मेशन है जो मैंने आपको बताई है दोस्तों। ठीक है, देख लीजिए आप लोग, सारे पॉइंट मैंने पहले एक्सप्लेन कर दिए आपको। ठीक, चलिए एक बार प्लस वन कर दीजिएगा, फिर हम आगे बढ़ जाएंगे। थोड़ी सी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है, मे बी नए बच्चे हैं तो उनको ना क्लियर हो। ठीक है, तो यहाँ पे बच्चे बात करें क्रिस्टल क्लियर। ठीक है, तो ये हमारी पहली इंफॉर्मेशन थी बैंकिंग फाइनेंशियल न्यूज की दोस्तों। आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे न्यूज नंबर टू की। दोस्तों यहाँ पर हम बात करें एचडीएफसी बैंक की। एचडीएफसी बैंक ने अपने कस्टमर के लिए तीन तरह की यूपीआई सर्विस शुरू की है। तीन तरह की बेटा, कौन कौन सी? तो कौन कौन सी यहाँ लिखा नहीं है, मैं आगे दिखा दे रहा हूं। तो HDFC bank introduce three new digital payment product on UPI दोस्तों। तो यूपीआई के ही तीन नए प्रोडक्ट आए हैं दोस्तों। अब ये तीन नए प्रोडक्ट बेटा कौन से हैं, देखिए दोस्तों ध्यान से। तो HDFC bank has introduce three new digital payment product on the UPI. UPI दोस्तों, जिन बच्चों को यूपीआई फुल फॉर्म नहीं पता देख लीजिएगा, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस।
ये तो हमने पढ़ ही लिया यहाँ पर, तो कोई दिक्कत तो है नहीं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इंफॉर्मेशन। अब ये तीन प्रोडक्ट कौन कौन से हैं बेटा, देखो पहला क्या है, these product are UPI 123 pay payment via IVR दोस्तों। इसका मतलब बेटा क्या होता है, इंटरेक्टिव वॉइस रिस्पॉन्स। पहले इसके बारे में बात करते हैं। हाँ दोस्तों, मैंने आपको पढ़ाया था कुछ दिन पहले की बात है, पंजाब नेशनल बैंक ने भी सेम चीज लॉन्च किया था, यूपीआई 123 आईवीआर फैसिलिटी दोस्तों। बेटा इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है दोस्तों ऐसे लोग जो कि इंग्लिश हिंदी नहीं समझते, जिनके पास फीचर्स फोन है, तो वो बेटा एक कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल करके बैंकिंग कर सकते हैं दोस्तों। कॉल सेंटर, जैसे for example HDFC bank call centre बने होंगे, आप वहां पे कॉल कीजिए और बताइए मुझे अपने अकाउंट से इतना पैसा यहाँ ट्रांसफर करना है, तो जो सामने बैठा पर्सन होगा वो आपके बिहाफ पे करेगा। तो अपने वॉइस से आप कमांड देते हैं, बैंकिंग होती है दोस्तों। इसे बेटा हम क्या बोलते हैं, आईवीआर, इंटरेक्टिव वॉइस फैसिलिटी। तो ये लॉन्च किया एचडीएफसी बैंक ने, UPI 123 pay interactive voice response. Punjab National Bank पहले ही कर चुका है इसे, ठीक है। दूसरा दूसरा बेटा क्या है, यूपीआई प्लगइन सर्विस दोस्तों। ठीक, क्या लिखा है, UPI plugin service for merchant transaction. देखिए दोस्तों, मर्चेंट आप हमेशा सब सुनेंगे दोस्तों, मर्चेंट का मतलब होता है दुकानदार। दुकानदार हमेशा दो तरह के बेटा होते हैं, एक ऑफलाइन जब आप शॉप पर जाते हो, एक ऑनलाइन जैसे अमेजन फ्लिपकार्ट दोस्तों, ये भी दुकानदारी तो है सब भी, ठीक है। UPI plugin service for merchant transaction. Plugin service बेटा मतलब क्या होता है, प्लगइन का बेटा मतलब क्या होता है, आपके पास चार्जर है बेटा, चार्जर है मोबाइल का, भाई आप इस रूम में हो दोस्तों, यहाँ प्लग आपने लगा दिया, फोन चार्ज होने लगा। आप अलग रूम में गया बेटा, वहां प्लगइन की सेवा है, सुविधा है, आपने फिर वहां लगा दिया। तो बेटा ये स्विच की बात कर रहे हैं। अब स्विच का मतलब दोस्तों क्या हुआ, देखो फॉर एग्जाम्पल गाइस, मैं अपनी बात करता हूं बेटा, हाँ मेरे पास यूपीआई है और जब भी मैं दुकानदार होता, मतलब जब भी मैं किसी शॉप पर जाता हूं तो मैं वहां पर दोस्तों क्यूआर कोड से ट्रांजेक्शन कर लेता हूं बेटा। लेकिन दोस्तों ये भी तो हो सकता है ना कि मैं भी दुकानदार हूं एक, मतलब समझो मेरा भी अपना बिजनेस हो बेटा। फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए दोस्तों मेरा अपना एक बिजनेस है और मेरे पास यूपीआई का मर्चेंट, ध्यान देना दुकानदारों के पास बेटा अलग यूपीआई होता है और आपके पास अलग होता है दोस्तों। अब माने दोस्तों कि मैं एक दुकानदार हूं, एक शॉपकीपर हूं, मैं मार्केट में आता हूं बेटा तो मैं क्या कस्टमर बन जाता हूं। जब मैं मार्केट में जाता हूं तो मैं कस्टमर बन जाता हूं और जब मैं शॉप पर बैठता हूं तो मैं शॉपकीपर हूं दोस्तों। तो जब बेटा मैं शॉपकीपर हूं तो मैं मर्चेंट वाला यूज कर रहा हूं। लेकिन दोस्तों अगर मैं कहीं बाहर गया शॉपिंग करने के लिए तो वहां दोस्तों मुझे अपने यूपीआई से पेमेंट करना पड़ेगा। तो वहां दोस्तों स्विच का ऑप्शन मिलता है कि आप क्या बन जाएं, आप कस्टमर बन जाएं। इसे बेटा हम क्या बोलते हैं, यूपीआई प्लगइन। यानी आप एक टाइम पर अपने एप्लीकेशन को एज ए मर्चेंट और एज ए कस्टमर यूज कर सकते हैं। Is that clear?
थोड़ा पढ़ लीजिए, थोड़ा पढ़ लीजिए। दीपू अच्छा और ठीक है, वो सब बात सही है, थोड़ा पढ़ लो, ध्यान समझ लो, ठीक है। और तीसरा दोस्तों, तीसरा auto pay on QR code, auto pay on QR code दोस्तों। ऑटो पे बेटा क्या होता है, जैसे मेरे पास नेटफ्लिक्स ऑटो पे है दोस्तों, मेरे पास, हाँ मतलब गाइस, मतलब नेटफ्लिक्स में यूज करता हूँ, तो मैंने वहां पर ऑटो पे इनबिल्ड किया हुआ है। यानी गाइस हर महीने अपने आप एक, एक, एक तारीख को मेरा पैसा कट जाता है नेटफ्लिक्स के पास। तो भाई नेटफ्लिक्स तो कंपनी है, वहां पे ऑटो पे है दोस्तों। अब guys for example, for example मान लीजिए मेरा धोबी है दोस्तों, मेरा धोबी है, उसे मैं हर महीने पेमेंट करता हूँ, उसके पास भी यूपीआई है, मैं क्यूआर कोड स्कैन करता हूँ, पेमेंट हो जाता है। लेकिन दोस्तों इसके लिए उसे मेरे पास आना पड़ेगा हर महीने और अपना फोन दिखाना पड़ेगा, तो मैं क्यूआर कोड स्कैन करूंगा, पेमेंट होगा बेटा। लेकिन अब दोस्तों क्या है, तो अगर फॉर एग्जाम्पल आप किसी क्यूआर कोड से पेमेंट करते हैं तो उस पर भी आप ऑटो पे फिक्स कर सकते हैं गाइस। यानी दोस्तों कि अब मेरा मेरा धोबी है, उसे मेरे पास नहीं आना पड़ेगा, मैंने उसके क्यूआर कोड पर ऑटो पे इनबिल्ड कर दिया है। मान ले बेटा मैं हर महीने से हजार रुपये देता हूँ, हजार रुपये, मेरा धोबी मल्टी टैलेंटेड है, वो मेरी बाइक और मेरी कार भी साफ करता है और मेरे कपड़े भी साफ करता है। सुबह मेरी बाइक कार साफ करता है, शाम को मेरे कपड़े साफ करता है बेटा। हाँ तो भाई क्या है, वो मल्टी टैलेंटेड है, वो हर महीने आता है, हर महीने हजार रुपये देता हूँ, हजार रुपये। तो मैंने हजार रुपये का ऑटो पे उसके क्यूआर कोड पे फिक्स कर दिया, तो बेटा अब उसे मेरे पास नहीं आना पड़ेगा और पैसा ऑटोमेटिकली करके उससे पहुंच जाएगा उसके पास। ठीक है दोस्तों, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पर तीन तरीके बताए यूपीआई ने क्या लॉन्च किया है। पहला यूपीआई 123 पे आईवीआर, दूसरा UPI plugin service for merchant, और तीसरा दोस्तों auto pay through auto pay on QR code, auto pay on QR code. ये तीन पॉइंट हमने आपको समझा दी। सर कपड़े लेने, हाँ निशान देखो दिमाग आ रहे हैं कि सर कपड़े तो लेने आना ही पड़ेगा उसको, हाँ आना पड़ेगा। मैं अपने डोर के बाहर कपड़े रख दूंगा यार, मैं गेट नहीं खोलूंगा अपना, समझो मेरी बात को। जैसे आप लोग हैं ना, मैंने आप लोगों से बोला कि मुझे संडे कॉल मत किया कीजिए, और मेरे ख्याल से मेरे पूरे लाइफ में, पूरे वीक में सबसे ज़्यादा कॉल संडे को आती है, और वो भी सुबह साढ़े पाँच बजे से आती है। सर क्लास नहीं है क्या आज? तो कुछ बच्चे हैं शुभ तक जो साढ़े पाँच से ही फ़ोन करना शुरू करते हैं कि सर क्लास नहीं है क्या आज, और पूरे दिन भर में सबसे ज़्यादा कॉल मेरे पास आती है, है ना। अगर मैं फ़ोन रिसीव ना करूँ तो तुम निशान कॉल तो कर रहे हो, मैं ना करूँ तो, तो वही सेम चीज़ है भाई। धूप मुझे मालूम धोबी आएगा आज, मैंने कपड़े बाहर रख दिए, वो ले गया अपना, उससे मेरी बातचीत नहीं हो रही है भाई, सिंपल सी बात है। तुम दिल पे ले लेते हो यार निशांत, हाँ नहीं मत लिया करो यार, दिल संभाल के रखो अभी, बहुत बार टूटने वाला तुम्हारा दिल। ठीक है इस आगे बढ़ते हैं अब नेक्स्ट पॉइंट। तो अबाउट these product देखो भाई, यूपीआई 123 पे से क्या होगा दोस्तों, तो मैंने बोला आप पेमेंट कर सकते हैं using phone call without requiring internet. आप सीधे कॉल कीजिए और कॉल से पेमेंट आपका हो जाएगा। प्लग इन दोस्तों क्या लिखा है, to switch between the merchant and the payment application when paying on UPI दोस्तों, यानी आप स्विच कर सकते हैं गाइस। हाँ, तीसरा ऑटो पे दोस्तों, तो वही बोला गया कि मतलब ऐसे क्यूआर कोड जिससे आप हर मंथ पेमेंट करते हैं। यहां पर हम किसी स्टैंडर्ड कंपनी की बात नहीं कर रहे हैं, जैसे नेटफ्लिक्स की बात नहीं कर रहे हैं, या हम नॉर्मल क्यूआर की बात कर रहे हैं, तो उस पर आप लोग ऑटो पे फिक्स कर सकते हैं। तो एक पॉइंट हमारे पास है दोस्तों। ठीक है गाइस, आगे बढ़ते हैं। निशान बहुत अच्छा लगा यार, एक दिन निशान व्हाट्सएप, एक दिन हमारे क्लास हो रही थी हमारी स्पेशली, तो निशान किसी से बोल रहा था व्हाट्सएप पे कॉल नहीं करोगी ना, तो मैं देख लिया था, तो मैं समझ गया। आकाश कहीं ऐसा होता दो दिल होते सीने में, एक टूट भी जाता तो तकलीफ ना होती सीने में, जीने में, जो भी है मतलब। तो ये <laughs> अच्छा सिला दिया तूने मेरे प्यार का, सही है, कोई बात नहीं है। <laughs> मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और समाज में होने वाली हर घटित घटनाओं घटनाओं का एक्सपीरियंस होना चाहिए निशांत भाई। हाँ चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं भाई। H D F C bank headquarter Mumbai, M D C E O Jagdishan ji दोस्तों रीअपॉइंट हुए फिर से ये, और टैगलाइन है we understand your word, we understand. मुझे लगता है कि इतनी बार मैंने ये समझा दिया है कि तुम लोग नींद में भी नहीं भूलोगे, मुझे ऐसा लगता है, ऐसा मतलब विश्वास है। ठीक है गाइस आगे बढ़ेंगे दोस्तों। अब गाइस आगे बढ़ेंगे और हम बात करेंगे about the small saving schemes. Small saving scheme मतलब पोस्ट ऑफिस की बात दोस्तों करने वाले हैं। ये पोस्ट ऑफिस की बात हम क्यों करने वाले दोस्तों, ध्यान से मेरी बात सुनिएगा दोस्तों। हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को आपके लिए बहुत सारी डेवलपमेंट स्कीम लानी होती है। अब क्वेश्चन ये बनता है कि गवर्नमेंट के पास पैसे कहाँ से आते हैं। ठीक है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपसे टैक्स लेती है, है ना, आपसे फीस लेती है, तो क्या वो अमाउंट सफिशिएंट होता है? जी नहीं। तो बेटा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बोरोइंग भी करनी पड़ती है। तो भारत सरकार बोरोइंग करती है, वर्ल्ड बैंक से करती है, आरबीआई से करती है, वेज एंड मीन्स हाँ। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपसे भी उम्मीद करती है कि आप भी पैसे गवर्नमेंट को देंगे। क्यों दोस्तों? देखो, जब तुम लोग अपना पैसा बैंक में जमा करते हो, एसबीआई, पीएनबी, ये भले गवर्नमेंट के बैंक हैं, लेकिन भारत सरकार इन पैसे का यूज बेटा डेवलपमेंट के लिए नहीं कर सकती है, क्योंकि बैंक को लोन बांटना होता है। तो इसीलिए भाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको एक लालच देती है ज्यादा ब्याज का। आप लोग पोस्ट ऑफिस में भी अपना पैसा जमा कर सकते हैं गाइस। इसे हम क्या बोलते हैं? स्मॉल सेविंग स्कीम्स, जिससे हमारी गवर्नमेंट को पैसे मिल जाते हैं आपके, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपके पैसे का यूज हमारे देश के डेवलपमेंट के लिए कर सकती है। तो जरूर कीजिएगा आप लोग, अगर आपके पास, अगर नहीं भविष्य में तो पैसे आएंगे आपके पास, तो पोस्ट ऑफिस में पैसे जमा कीजिएगा, फायदा आपका है, आपको ज्यादा इंटरेस्ट मिलता है पोस्ट ऑफिस में। मैंने तो किया हुआ है, मैंने किया हुआ है, आप भी कर सकते हैं दोस्तों। ठीक, देखो तो क्या बोला गया, पांच साल का पोस्ट ऑफिस रिकरिंग डिपॉजिट मतलब आरडी दोस्तों, पांच साल का आरडी, इंटरेस्ट रेट हाइक दोस्तों। हाँ, तो भारत सरकार ने आपसे बोला है कि अगर आप पोस्ट ऑफिस में फाइव ईयर की आरडी लेते हैं तो हम आपको ज्यादा ब्याज देंगे, हम आपको ज्यादा ब्याज देंगे। कितना, वो देखो यहाँ पे दोस्तों, देखो भाई क्या बोला गया, the small saving instrument on which interest rate have been hike in post office five year recurring deposit from 6.5% to 6.7% for October to December दोस्तों। हाँ देखो क्या बोला गया भाई, तो यहाँ पर दोस्तों बोला गया है कि स्मॉल सेविंग स्कीम की हम बात कर रहे हैं। मैंने पहले ही बोला था स्मॉल सेविंग स्कीम में तो आते हैं बेटा। देखो क्या बोला गया, अगर आप स्मॉल सेविंग स्कीम के तहत अपना पैसा पोस्ट ऑफिस में लगाते हैं पांच साल की आरडी में, तो अब आपको 6.7% का ब्याज मिलेगा, जो पहले 6.5 था, तो 6.7% मिलेगा फॉर अक्टूबर टू दिसंबर दोस्तों। दो, अब इसका मतलब क्या है दोस्तों, तीन, इसका मतलब यह है कि जो लोग, जो लोग अपना पैसा अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक निवेश करेंगे उनकी बात हो रही है। जो लोग अपना पैसा अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक निवेश करेंगे उनकी बात दोस्तों हो रही है। यानी गाइस अगर देखो, अगर आपने पैसा लगा दिया तो आपको ये ब्याज मिलेगा। दिसंबर के बाद अब ब्याज क्या होता है, जो नए लोग आएंगे तो उनको शायद ब्याज ना मिले। तो गवर्नमेंट ने बोला कि हर ईयर नहीं, सेल निकलता है, सेल, ये सेल इतने से इतने तक है, तो अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक टाइम के पास है, आप पैसा लगा दो, आपको इतना ब्याज मिलेगा। ठीक है, आप समझ लो ये भी, अगर तुमने पैसा लगा दिया अक्टूबर दिसंबर में, हाँ, अब गाइस मान लो जनवरी हुआ, जनवरी में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसे 6.5 फिर कर दिया, तो तुम्हारे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तुम्हें इतना ही ब्याज मिलना है दोस्तों। तो इस पॉइंट को याद रखिएगा। क्वार्टर थ्री का रेट नहीं है बेटा ये, नहीं गलत, मैंने जो लास्ट में वो समझो, ये क्वार्टर थ्री का रेट नहीं है बेटा, ये रेट का मतलब है ये विंडो खुली है आपके लिए। तो ऐसे लोग दोस्तों जो इस क्वार्टर में निवेश करेंगे पहली बार, मतलब फर्स्ट टाइम, तो उनको ब्याज इतना मिलेगा। गवर्नमेंट क्या बोल रही है कि दिसंबर के बाद हम नहीं बोल रहे हैं, मे बी जनवरी में हम रेट हटा दें, कम कर दें, तो अगर आपने इसमें निवेश किया है तो आपको मतलब पांच साल तक वही ब्याज मिलने वाला है। इज दैट क्लियर? ठीक है, ध्यान देना, ये मत सोचना कि बस तीन मंथ में मिलेगा, ये तीन मंथ का विंडो है आपके लिए दोस्तों। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं भाई लोग। देखो क्या बोला गया, this is the only scheme for which the centre has hike the rate by twenty basis point. क्या बोला गया बेटा कि स्मॉल सेविंग स्कीम बहुत सारी होती है, बहुत सारी होती है, लेकिन जो ब्याज बढ़ा है वो केवल इसी बढ़ा है पांच साल की आरडी में, और किसी में ब्याज नहीं बढ़ा है दोस्तों। दो यहाँ पे गाइस, तो यहाँ बेटा क्या बोल रहे हैं about the post office recurring deposit account दोस्तों, क्या बेटा बोला गया, to open a post office RD you need to deposit a minimum rupees ten per month दोस्तों। यानी गाइस अगर आप पोस्ट ऑफिस में आरडी करते हैं तो आप दस रुपए में हर मंथ दस रुपए में आरडी कर सकते हैं गाइस। मिनिमम दस रुपए लिमिट है पोस्ट ऑफिस में आरडी की, पर मंथ की बात कर रहे हैं, ठीक है। और देखिए there is no upper limit, maximum कोई लिमिट नहीं है on the deposit amount, but it should be in multiple of five. But लेकिन आपका जो अमाउंट होगा वो पांच का मल्टीपल होगा, इसका मतलब कि कम से कम पांच का डिविजन होना चाहिए गाइस, समझ लो। मैक्सिमम अमाउंट में कोई दिक्कत नहीं है, आप पर मंथ मैक्सिमम जितना पैसा लगा सकते हो, लेकिन आपका अमाउंट पांच का मल्टीप्लाई होना चाहिए, ठीक है। फिर क्या बोला गया, the RD account can be open for a period of पांच साल, छह साल, सात साल या दस साल दोस्तों। तो पोस्ट ऑफिस में जो आपको आरडी स्कीम मिलती है वो पांच साल की मिलती है, सात साल की मिलती है और दस साल की मिलती है दोस्तों। तो ये सब पॉइंट आपके सामने देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये हम केवल आरडी के बारे में इंफॉर्मेशन आपको दे रहे हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, मैंने क्या बोला था, केवल पांच साल के आरडी के ब्याज में चेंज हुआ है सिक्स पॉइंट फाइव से सिक्स पॉइंट सेवन, बाकी दोस्तों किसी में चेंज नहीं हुआ है। और अगर आप एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं तो आपको ध्यान देना बेटा, क्या देखो ये ये चेंज हुआ बेटा, और इसे छोड़ देना, मत पढ़ना, इसे मत पढ़ना। हाँ देखो अगर तुम एग्जाम देने जा रहे हो यहां से पढ़ना, ये ब्याज, ये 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 और ये, चाहो पढ़ लो चाहे छोड़ दो, मैंने जिस पर टिक किया है वही पढ़ना है आपको, बस मैंने जिस पर टिक किया है वही पढ़ना है बस, ठीक है। इस देख लीजिए आप लोग इन्फॉर्मेशन। राहुल बोल रहे हैं कि सर इंटरेस्ट पर मंथ देते हैं या ईयरली देते हैं। यहाँ पे एक क्वेश्चन बड़ा अच्छा पूछा गया कि जो ब्याज हमें मिलेगा वो कैसे मिलेगा दोस्तों। देखिए बेटा ये आपके ऊपर होता है। जैसे मैंने अभी एक इन्वेस्टमेंट किया है पोस्ट ऑफिस में, तो मुझे मैंने उनसे बोला कि मुझे ईयरली ब्याज चाहिए, तो ईयरली आएगा। तो वहाँ पे ऑप्शन भी है आपके लिए, आप चाहें तो छः मंथ में ले लें पैसा, आप चाहें तीन मंथ में, वो आपके ऊपर होता है। जब आप फॉर्म भरते हैं बेटा, आप टिक करते हैं कि हमें थ्री मंथ में ब्याज, तो वो आपके ऊपर है। मिनिमम थ्री मंथ होता है दोस्तों उसका, तो आप कैसे लेते हैं वो आपके ऊपर है, ठीक है। चलिए भाई लोग आगे बढ़ेंगे दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे दोस्तों। तो banking फाइनेंस इकोनॉमी में हम लोग बात करेंगे न्यूज़ नंबर थ्री की, जहां पे गाइस हम क्या बात कर रहे हैं about the Asian Development Bank, ठीक है। ADB capital management reform bring hundred billion dollar over the next decade to Asia Pacific दोस्तों। सुनिए ध्यान से, तो यहाँ दोस्तों क्या बात हो रही है, एशियन डेवलपमेंट बैंक अगले दस सालों में एशिया और पैसिफिक, एशिया पैसिफिक के लिए बेटा हंड्रेड बिलियन डॉलर पैसा खर्च करेगा for the development of this region. ADB अगले दस सालों में, दस साल डिकेड लिखा है ना, दस साल डिकेड कहाँ लिखा है, डिकेड, हाँ दस सालों में एशिया पैसिफिक के लिए हंड्रेड बिलियन डॉलर का फंड बनाएगा, उसे खर्च करेगा दोस्तों। देखो क्या इंफॉर्मेशन देखिए भाई लोग, तो हंड्रेड बिलियन डॉलर की बात हो रही है, provide by the Asian Development Bank, किसको बेटा, पूरे एशिया पैसिफिक रीजन को दोस्तों, मतलब पूरा एशिया, ठीक है, पैसिफिक। मैंने आपको पैसिफिक का मतलब समझाया था, मतलब इंडिया से आप तिरछे में नीचे आ जाओ, एशियन कंट्रीज, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड दोस्तों, यूएसए, ये सब पैसिफिक में आते हैं गाइस। तो एशिया पैसिफिक जो रीजन है पूरा, वहां पे डेवलपमेंट के लिए एडीबी अगले 10 सालों में हंड्रेड बिलियन डॉलर बेटा खर्च करेगा, मतलब लोन वोन देगा, ये सब है। अब to tackle significant Asian challenges notably climate change, तो बेसिकली क्लाइमेट चेंज को लेकर इनका फंड होगा। क्लाइमेट चेंज को बेटा इसका मतलब, इसका मतलब ये हर देश को लोन देगा for the green hydrogen, solar power plant दोस्तों, विंड पावर प्लांट, इसके लिए लोन देंगे, सिंपल सी बात है। ठीक है, तो एक पॉइंट हमारा यहां पर हो गया, सिंपल सा पॉइंट था, मेरे ख्याल से आपको याद हो गया बेटा। रिपोर्ट इंडिसेस, अपॉइंटमेंट दोस्तों, banking फाइनेंस, तीन बातें हमने आपसे कर ली हैं। आगे बढ़ते हैं भाई लोग और अब बात करते हैं about ADB. Asian Development Bank का एस्टेब्लिशमेंट ईयर उन्नीस सौ छियासठ है। टोटल मेंबर कंट्री 68 है। मसातसुगु असगावा इसके टेंथ प्रेसिडेंट है। हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस है दोस्तों। ठीक है, चलिए भाई लोग आगे बढ़ते हैं गाइस। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट सेगमेंट हमारा एग्रीमेंट एंड एमओयूज, जहां पर आपको हम इंफॉर्मेशन देंगे। देखिए दोस्तों, इंडिया और Argentina, India Argentina sign social security agreement for professional दोस्तों। तो भारत और अर्जेंटीना बेटा क्या किया, इन्होंने पेशेवरों के लिए सामाजिक सुरक्षा समझौते पर हस्ताक्षर किए दोस्तों। बहुत सिंपल सी बात है। देखिए लैटिन अमेरिकन कंट्री की बात कर रहे हैं दोस्तों, क्योंकि इंडिया और कनाडा के बीच में दोस्तों क्या हुआ है, एक विवाद हुआ है। दुनिया को एक गलत फहमी है कि भारत वो भारत है जो दब जाएगा। हम क्यों दबेंगे यार, हम क्यों दबेंगे भाई? दुनिया में सबसे ज्यादा इंग्लिश नंबर टू पर भारत में बोली जाती है। दुनिया में सबसे ज्यादा IT पेशेवर भारत में है दोस्तों। दुनिया में सबसे ज्यादा सर्जन भारत में है दोस्तों, हॉस्पिटल है ना भाई। जब हम, हम, हम ग्रोइंग है अभी ना, वी आर टैलेंटेड दोस्तों, और हम अपने स्किल में कंटिन्यूअस डेवलपमेंट कर रहे हैं। अब भारत तीसरे दुनिया का देश नहीं है, भारत में एक बहुत बड़ा मिडिल वर्ग है दोस्तों जिसके पास पैसा है और जो डिमांड क्रिएट करता है गाइस। तो शायद आपको ऐसा लगता होगा कि भारत को जरूरत, भारत की जरूरत नहीं है, ऐसा नहीं। आपको हर देश को हमेशा अब भारत की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि भारत ने अब भाई हमारे माँ बाप ने, हमारे पेरेंट्स ने बड़े त्याग किए हैं, हमको पढ़ाया, हमको लिखाया, आज हम उस लायक बने। हमारे साथ एक देश पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, आज वो कहाँ पे, हम कहाँ पे, क्योंकि हमारे यहाँ त्याग है, बलिदान है दोस्तों। हमारे पेरेंट्स ने बहुत कुछ हमारे लिए किया और कर रहे हैं। शायद वो दो रोटी ना खाते हो, हमें खिलाते हो कि नहीं हमारा बच्चा पढ़ेगा। शायद वो कुछ ना खरीदते हो, हमें देते हैं कि नहीं बच्चा हमारा पढ़ेगा, और ये होता आ रहा है दोस्तों। तो अब इंडियन पढ़ा लिखा है, समझदार है, टेक्निकल है, चीज़ें आती हैं उसको, है ना। एक बहुत बड़ा लेबर फोर्स भारत में है। तो गाइस कहने का मतलब कि कनाडा को हम छोड़ने पीछे और हम लोग अब लैटिन कंट्रीज जैसे फॉर एग्जांपल अर्जेंटीना हो गया, उरुग्वे, पराग्वे, इक्वाडोर, हम वहां फोकस कर रहे हैं। तो दोस्तों कहने का मतलब यह है कि बहुत सारे भारतीय जो हैं वो इन देशों में जाएंगे काम करने के लिए। तो भाई अर्जेंटीना हो गया, ब्राजील हो गया, ये सब भी क्या है, डेवलपिंग कंट्रीज हैं, यहाँ भी डिमांड है।
और मे बी यहाँ के लोग भारत में आएंगे दोस्तों, तो जब कोई इंडियन अर्जेंटीना में जाएगा तो उस पर कोई नस्ली हमला ना होने पाए, उसके ऊपर कोई डिस्क्रिमिनेशन ना होने पाए, ऑफिस में, कॉलेज में, या फॉर एग्जांपल कोई सामाजिक प्लेस में दोस्तों। तो ये ध्यान दोनों जगह देंगे बेटा। फॉर एग्जाम्पल कोई अर्जेंटीनियन भारत आता है तो उसके साथ ना होने पाए दोस्तों। तो यहाँ पे सोशल सिक्योरिटी एग्रीमेंट की बात हो रही है, तो इंडिया ने और अर्जेंटीना ने साइन कर दिया दोस्तों। क्यों साइन किया, मैंने क्या बोला, क्योंकि ये शिफ्ट है दोस्तों, ये शिफ्ट है। हम अमेरिका क्यों जाएं, हम मैक्सिको क्यों जाएं, हम कनाडा क्यों जाएं यार, और भी देश जाने के लिए जहाँ पे डेवलपमेंट है, और वो लोग भी देश में हमारे आएंगे दोस्तों। ठीक है, एक पॉइंट हमारे सामने देख लीजिए। तो यहाँ पे गाइस हम क्या बात करें, इंडिया अर्जेंटीना की बात करें दोस्तों। हाँ क्लियर है मेरे ख्याल से इंफॉर्मेशन। देखिए दोस्तों, तो इंडिया अर्जेंटीना इनके बीच में एग्रीमेंट तो साइन हुआ है to ensure professionals and workers retain benefit and contribution made towards social security. तो वही है जो मैंने समझाया दोस्तों को, हाँ। यानी दोनों देशों के जो प्रोफेशनल्स हैं उनको सामाजिक सुरक्षा दी जाए दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई लोग। Argentina capital Buenos Aires, currency peso, currency peso चलती है बेटा यहाँ पर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे भाई लोग और बात करेंगे आपसे next information, national level information की हम बात करेंगे। ठीक है, देखिए तो बेटा पहली इंफॉर्मेशन यहां पर हम बात करेंगे गडकरी जी की। दोस्तों कभी कभी डेटा ऐसा आता है, इसलिए मैंने न्यूज आपको दी है। पहले मैं इसको हटा रहा था, एक बच्चे ने कल मुझसे पूछा कि सर आ, हम आपकी जो करंट पढ़ते हैं तो कभी कभी ऐसा होता है कि हमें अलग अलग साइट्स पर हमें और भी इंफॉर्मेशन मिलती है, तो क्या आपकी इंफॉर्मेशन रिलेवेंट है कि वहां की इंफॉर्मेशन है? देखिए दोस्तों, मैं आपको साइट के नाम बता सकता हूँ, साइट के नाम कि आप यहाँ पर जाइए आपको इतनी इंफॉर्मेशन मिलेगी। जैसे फॉर एग्जाम्पल दोस्तों, महात्मा गांधी जयंती मैं पढ़ा रहा था, ठीक है, तो गाइस उसमें क्या था कि नॉन वायलेंस डे है ना, तो जब मैं एक साइट पर गया एक पेपर पे, तो वहां पर बहुत सारी इंफॉर्मेशन थी। आपको ऐसी ज्यादा पढ़ना इज नॉट अ सोल्यूशन. हाँ, मेन क्या पढ़ना है वो आपको पता होना चाहिए। आपके पास टाइम लिमिटेड होता है, और वैसे भी जो हमारा सीए बनता है बेटा, अब हमारा सीए ऐसे नहीं बनता है, हमारा सीए अब बनता है चैट जीपीटी से। हम चैट जीपीटी पर एक पॉइंट डालते हैं, पूरी न्यूज़ हमारे पास आ जाती है बेटा। समझ रहे हैं मेरी बात? तो जो आप current affairs पढ़ रहे हो, इसमें भी पहले हमें सीए बनाने में चार से पांच घंटे लगते थे बेटा, अब केवल एक डेढ़ घंटा लगता है। ये चैट जीपीटी ऐसा है, तो मैं आपको रिवील कर दे रहा हूं। तो ये जो आप इन्फॉर्मेशन पढ़ रहे हो वो हम किससे बनाते हैं? थ्रू चैट जीपीटी बनाते हैं। हम एक न्यूज़ लेते हैं, डालते हैं बेटा, पूरी इन्फॉर्मेशन आती है हमारे पास। तो चैट जीपीटी जो है वो मैक्सिमम पॉसिबल न्यूज़ हमको दे देता है दोस्तों, मैक्सिमम पॉसिबल न्यूज़। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। तो ये इन्फॉर्मेशन मैं पहले हटा रहा था, लेकिन फिर मैंने डाल दिया कुछ सोच के, जैसे क्वेश्चन हमारे ग्रामीण में मिले हैं या पिछला मिले हैं, तो आप दो कैसे क्वेश्चन बनते हो। India to become the world number one automobile manufacturing hub in the next three four year दोस्तों। तो अगले तीन से चार साल में दोस्तों भारत जो है वो ऑटोमोबाइल का मैन्युफैक्चरिंग हब बन जाएगा। आप बोलेंगे सर ये कैसे हो गया?
भाई जर्मनी है, जापान है, अमेरिका है, इंडिया कैसे हो जाएगा? आप बोलेंगे सर अभी क्या हुआ था, अभी बहुत सारी कंपनी भारत से चली गई थी दोस्तों, है ना। आप बोलेंगे ना कि सर बहुत सारी कंपनी थी भारत चली गई थी, तो देखिए क्यों चली गई थी बेटा, क्यों चली गई बेटा? क्योंकि आप जरा समझिए ना, आप फॉर एग्जाम्पल महिंद्रा की बात कीजिए, आप टाटा की बात कीजिए, इन्होंने कम दाम, जैसे फॉर एग्जाम्पल दोस्तों हमारे जो एक बॉस हैं Unacademy में, यहीं दिल्ली में रहते हैं, उनके पास गए एक गाड़ी है जो है उसकी बी एम डब्ल्यू गाड़ी उनके पास है, साठ लाख की गाड़ी है बेटा, साठ लाख की। अब भाई उसकी बराबरी तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन उस साठ लाख की गाड़ी में जो फीचर है वो मैक्सिमम फीचर बेटा हमारे टाटा सफारी में और इसमें महिंद्रा के जो ये एक्स डबल जीरो सेवन है, डबल जीरो आई है, उस अरे ये हाँ जीरो सेवन उसमें दे दिया बेटा। अब मुझे कैसे मालूम? क्योंकि सफारी है पुनीत सर के पास और महिंद्रा की नई वाली गाड़ी है अरुण सर के पास। तो जब लोग गाड़ी बैठते हैं तो थ्री सिक्सटी कैमरा और पता नहीं क्या क्या, सीट में एसी सब दे दिया दोस्तों। तो ये है कंपटीशन। इंडियन जो कंपनी है बेटा वो सस्ते रेट पर आपको सेम फैसिलिटीज दे रही हैं और गाड़ी भी अच्छी दे रही है। टाटा सफारी नया वाला मॉडल या फिर हम बात करें महिंद्रा गाड़ी मॉडल देख लो भाई, क्या खराब है किसी क्या? ये है कॉम्पिटिशन। तो इन, तो हमारे देश में कार की डिमांड कॉन्टिन्यूअस बढ़ रही है। हाँ, फॉरेन कंपनीज को उतना फायदा नहीं मिल पा रहा है जितना इंडियन कंपनी उठा ले रही है भाई, सिंपल सी बात है। ठीक है, इस विशाल सर के पास सफारी वो है नहीं है, लेकिन पुनीत सर के पास वो एडवांस मॉडल उसका थोड़ा सा है। ठीक है, चलिए भाई देखिए यहाँ पे मेरे पास, मेरे पास बुलेट है, मैं, मैं तो छोड़, अरे मेरी बात मत करो यार, आप मेरी तुलना कहाँ कैसे कर रहे हो? पच्चीस हज़ार मेरी सैलरी थी, पचास हज़ार हो गई मतलब बढ़ गए तुम लोग भी ऐसे। ठीक है, देखो तो India to become the world number one automobile manufacturing hub in next three four year दोस्तों। हाँ देखिए भाई लोग यहाँ हम क्या बात कर रहे हैं, तो हमारे देश के road transport and highway minister Gadkari ji ने बेटा क्या बोला है कि that India has set a target, India ने टारगेट किया है दोस्तों to become the world number one automobile manufacturing hub in the next three to four year. तीन से चार साल में भारत जो है उसने टारगेट किया है कि हम दुनिया के सबसे बड़े ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग हब बन जाएंगे। अच्छा कैसे दोस्तों? He stated that in the last nine year, last nine year, the size of the automobile industry has increased from 4.5 lakh CR rupee to 12.5 lakh crore rupee दोस्तों। इसका मतलब पिछले नौ सालों में भारत का जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है ये 4.5 लाख सीआर से बढ़कर 12.5 लाख करोड़ हो गया बेटा। कितना बेटा? 4.5 से बढ़कर 12.5 लाख करोड़ रुपीस का मार्केट दोस्तों बन गया। तो जो ग्रोथ है उसके हिसाब से अगर हम आ, मतलब एज्यूम करें तो ऐसा लगता है कि भारत जो है वो तीन चार साल में मैन्युफैक्चरिंग हब बन जाएगा। यानी कि इस भारत की जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है वो इस समय twelve point five lakh crore रुपए की हो चुकी है, जो कि ह्यूज है, बड़ी है, है ना दोस्तों।
चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। Mister Gadkari also stated that this industry has given job to 4.5 crore youth of the country. यानी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री भाई 4.5 सीआर लोग जो हैं वो जुड़े हुए हैं एम्प्लॉयमेंट में, तो एक पॉइंट ये भी हमारे पास है, ठीक। तो मैंने ये इन्फॉर्मेशन क्यों दी बेटा, क्योंकि गवर्नमेंट के टारगेट्स एग्जाम में आते हैं, दैट्स वाई मैंने इन्फॉर्मेशन दी कि भारत सरकार टारगेट कर रही है बेटा क्या, अगले 3 से 4 सालों में भारत को ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने का दोस्तों, क्योंकि पिछले 9 सालों में जो हमारे देश की इंडस्ट्री ऑटोमोबाइल की, ये 4.5 लाख करोड़ से बढ़कर 12.5 लाख करोड़ रुपीस हो गई दोस्तों, इसीलिए, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, इनॉग्रेशन की बात करें। इनॉग्रेशन उद्घाटन दोस्तों, हाँ देखिए दोस्तों KVIC, KVIC inaugurated a new Khadi India outlet at the I Delhi दोस्तों, ठीक है। इस आई दिल्ली भाई देख लो, यानी आई आई दिल्ली की हम बात करें बेटा तो वहां पर खादी का स्टोर लॉन्च हुआ है दोस्तों। आप बोलेंगे सर वहां क्या काम है, वहां क्या काम है बेटा? बेटा आईआईटी में आउटलेट का मतलब समझते हैं आप लोग। देखो एक तो पहले बच्चे पढ़ते हैं वहां पर, प्रोफेसर्स पढ़ते हैं बेटा, दुनिया भर के लोग वहां पर आते हैं दोस्तों। कभी सेमिनार हो रहा है, कभी कैंपस सिलेक्शन हो रहा है, कभी किसी मायने में। तो भाई जब लोग वहां पर आएंगे आईआईटी में तो वहां शॉपिंग कर लेंगे बेटा। तो कहने का मतलब बेटा खादी जो हमारा वो है केवीआईसी है, इसने दोस्तों क्या किया, न्यू खादी इंडिया आउटलेट खोला बेटा कहाँ पे, दिल्ली में दोस्तों। हाँ दिल्ली में कैंपस में। देखिए दोस्तों क्या बोला गया, the Khadi and village industry commission KVIC, the Khadi and village industry commission दोस्तों, इसने इसने उद्घाटन किया है अ न्यू खादी इंडिया आउटलेट का at the IIT Delhi guys, ठीक है। तो मतलब आईआईटी दिल्ली कैंपस में खादी खादी इंडिया का आउटलेट लॉन्च हुआ है, तो ये इंफॉर्मेशन दी जा रही है बेटा आपको, ठीक है। अच्छा आगे देखिए बेटा क्या बोला गया, the outlet what the outlet was inaugurated by KVIC chairman Manoj Kumar in the presence of the IIT Delhi director mister V Ram Gopal Rao and other dignitaries दोस्तों। तो इसमें कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है कि केवीआईसी चेयरमैन कौन है बेटा, देख लो। तो केवीआईसी के चेयरमैन कौन है बेटा, मनोज कुमार जी, ठीक है। और कौन है यहाँ पे आई दिल्ली के डायरेक्टर वी रामगोपाल राव जी हैं। तो इन लोग यहाँ पे उपस्थित थे जिनके सामने मतलब ये आउटलेट लॉन्च हुआ दोस्तों। आपको यहाँ पर एक बात ध्यान देनी, कौन सा आईआईटी दिल्ली और who is the chairman of KVIC, mister Manoj Kumar, ठीक। इसमें कुछ और पढ़ना नहीं है भाई लोग, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन देखिए। KVIC guys, establishment year 1957, headquarter Mumbai दोस्तों, एंड मनोज कुमार जी चेयरमैन इस समय हैं, इस समय चेयरमैन है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारी इंफॉर्मेशन ये खत्म हो जाएगी। हम स्पोर्ट्स की तरफ आएंगे दोस्तों, लेकिन मैं चाहता हूँ कि अभी हमने क्या पढ़ लिया एक बार पूरी इंफॉर्मेशन रिवाइज कर लेते हैं ताकि थोड़ा सा कॉन्फिडेंस हमारे अंदर बिल्डअप हो दोस्तों। हमने पहली इंफॉर्मेशन क्या पढ़ी बेटा कि यूएनएफपीए की, देखो यहाँ से India ageing report 23 release by the UNFPA. इसने बेटा क्या बोला है कि 2050 आते आते भारत में एल्डरली पॉपुलेशन, मतलब ऐसे लोग जिनकी 60 साल से ऊपर, इनकी संख्या 20 परसेंट हो जाएगी। ठीक बेटा, देखिए यहाँ पे तो क्या बोला गया कि अगर हम 2050 तक की बात करें तो 2022 जुलाई में हमारे देश में जो एल्डरली लोग हैं इनकी संख्या है 10.5 परसेंट, जो कि बढ़कर हो जाएगी कितनी 20.8 परसेंट एंड नंबर्स में 347 मिलियन। फिर क्या बोला गया है, 2022 से लेकर 50 तक की बात करें तो भारत की पॉपुलेशन 18 परसेंट बढ़ेगी और इनकी पॉपुलेशन ओल्डर लोग की 134 परसेंट। सेम टाइम में अगर हम ऐसे लोग की बात करें जिनकी एज 80 साल से ऊपर है दोस्तों, उनकी संख्या 279 परसेंट बढ़ेगी दोस्तों। लेकिन ये केवल इंडिया की बात नहीं है दोस्तों, ग्लोबल लेवल पर भी जो एल्डरली लोग हैं इनकी संख्या डबल होगी, डबल होके 2.1 बिलियन हो जाएगी दोस्तों, जो कि पूरे दुनिया की पॉपुलेशन का 22 परसेंट होंगे दोस्तों। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। साउथ इंडियन बैंक ने एमडीसीओ अपॉइंट किया मिस्टर पी आर शास्त्री को in the place of the Murali Ramakrishnan. ठीक है, फिर देखिए लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन, ये हमारे देश के ट्वेंटी एट्थ डीजी बने बेटा किसके, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के, ये रिप्लेस करेंगे राजीव चौधरी जी को बेटा। ठीक है, फिर देखिए आ, क्या बोला गया है कि मतलब आ, अगर हम पहले छह महीने की बात करें ये फाइनेंशियल ईयर, तो इंडियन कंपनीज ने आईपीओ से छब्बीस हजार करोड़ रुपए उठाए, लेकिन इसमें पचास परसेंट अकेले उठाए हैं अकेले इस सितंबर मंथ में, सितंबर मंथ का ऐसा ध्यान दीजिएगा। तो ये पॉइंट आपसे बोला जा रहा है दोस्तों। फिर क्या बोला गया है, अब देखिए कि अगर हम पिछले फाइनेंशियल बात करें तो पहले छह महीने में हमारी इंडियन कंपनी ने इतना पैसा उठाया था, लेकिन इस बार इतना उठाया दोस्तों। तो ये बताया गया कि पिछले बार क्या हुआ था, पिछली बार एलआईसी थी, डिलीवरी थी, उन्होंने काफ़ी अच्छा फंड उठाया था, दैट्स वाई पिछले फाइनेंशियल ईयर के छः महीने में ज़्यादा पैसा आया था। तो एक पॉइंट गाइस ये हमने पढ़ा दिया आपको दोस्तों। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, नेक्स्ट पॉइंट देखिए। तो एच डी एफ सी बैंक ने अपने कस्टमर के लिए तीन तरह के यूपीआई फीचर्स लॉन्च किए हैं। कौन कौन से बेटा? तो पहला क्या है, यूपीआई वन टू थ्री पे पेमेंट विया आईवीआर, दूसरा यूपीआई प्लगइन सर्विस और तीसरा ऑटो पे ऑन क्यूआर कोड। आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ तीनों। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिए। तो पांच साल में, पांच साल का जो पोस्ट ऑफिस डिपॉजिट आरडी है दोस्तों, तो उस पर आपको अब 6.7 परसेंट का ब्याज मिलेगा। तो ये इंफॉर्मेशन आपको दी जा रही है दोस्तों। तो स्मॉल सेविंग स्कीम के तहत पब्लिक जो पांच साल का आरडी करती है पोस्ट ऑफिस में, पहले इसका ब्याज था 6.5 परसेंट, अब इसको 20 बेसिस पॉइंट बढ़ा दिया गया और 6.7 परसेंट कर दिया गया दोस्तों। और ये अक्टूबर से दिसंबर क्वार्टर के लिए है, ये केवल अक्टूबर से लेके दिसंबर क्वार्टर के लिए दोस्तों है। फिर क्या बोला गया है, केवल और केवल पांच साल की आरडी का ब्याज बढ़ाया गया है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको दोस्तों क्या करना चाहिए, आपको ये पढ़ना, ये यहां से जब टिक मैंने किया है वो एग्जाम में पढ़ लेना चाहिए, यहां से क्वेश्चन बनते हैं बेटा।
ठीक है, इस फिर हमने क्या बात की, अगले 10 सालों में एशियन डेवलपमेंट बैंक पूरे एशिया पैसिफिक रीजन में 100 बिलियन डॉलर खर्च करेंगे और मेनली ये पैसा खर्च जाएगा on the climate change issue. देख लीजिए ten billion, hundred billion dollar, sorry, hundred billion dollar Asian Development Bank अगले 10 सालों में फॉर द एशिया पैसिफिक, और अमाउंट किसके लिए, फॉर द क्लाइमेट चेंज। ठीक है, फिर हमने क्या पढ़ा दोस्तों, हमने पढ़ा कि इंडिया और अर्जेंटीना गवर्नमेंट ने आपस में एग्रीमेंट किया ताकि जो प्रोफेशनल लोग हैं उनको देशों में सोशल सिक्योरिटी मिलती रहे दोस्तों। तो ये पॉइंट भी हमारा क्लियर है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, नेक्स्ट पॉइंट हमने क्या बात की आपसे कि हमारे देश के मिनिस्टर गडकरी जी ने बेटा क्या बोलना है कि अगले, अगले 3-4 सालों में भारत जो है वो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का मैन्युफैक्चरिंग हब बन जाएगा दोस्तों। क्यों बन जाएगा? पिछले 9 सालों में हमारे देश में जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है ये 4.5 लाख सीआर से बढ़कर 12.5 लाख सीआर रुपीस तक पहुंच गई है। दैट्स वाई ऐसा कहा जा रहा है दोस्तों। ठीक है, इस आगे बढ़ेंगे। फिर हमने क्या बोला, केवीआईसी, तो खादी विलेज इंडस्ट्री कमीशन ने इंडिया रिटेल आउटलेट खोला, खादी सॉरी खादी आउटलेट खोला कहाँ पे, खादी इंडिया आउटलेट खोला कहाँ पे, आईआईटी दिल्ली कैंपस में दोस्तों। तो एक पॉइंट हमने ये आपको पढ़ा दिया दोस्तों। आगे बढ़ेंगे, स्पोर्ट्स की बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, स्पोर्ट्स में हमारे पास आपके लिए पहली इंफॉर्मेशन अजय जडेजा दोस्तों, ये पॉइंट हुए as a mentor for the Afghanistan cricket team in the ICC World Cup 2023 दोस्तों। ठीक है, तो अफगानिस्तान टीम ने हमारे देश के former legendary batsman Ajay Jadeja ji को अपना मेंटर अपॉइंट किया है इस वर्ल्ड कप के लिए गाइस। हाँ देखिए दोस्तों क्या इंफॉर्मेशन है। The Afghanistan Cricket Board appointed former Indian captain Ajay Jadeja as the team mentor for the upcoming ODI World Cup दोस्तों। ठीक है, ठीक है, तो अपकमिंग ओडीआई वर्ल्ड कप के लिए अजय जडेजा जी को बेटा अफगानिस्तान टीम ने, अफगानिस्तान बोर्ड ने अपना मेंटर अपॉइंट किया अपने टीम के लिए। तो ये हमारी पहली इंफॉर्मेशन थी, देख लीजिएगा इस। आगे बढ़ते हैं भाई लोग। अच्छा, इनके बारे में क्या है, Ajay Jadeja a former Indian captain and middle order batsman has a distinguished cricketing career to his name. तो ये तो पता ही हमको दोस्तों। हाँ आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब इंफॉर्मेशन 2, यहाँ पे गाइस हम बात करेंगे सैफ अंडर 19 फुटबॉल चैंपियनशिप की। ठीक है Indian men's football team won the SAFF under 19 championship दोस्तों, और हमने फाइनल में पाकिस्तान को हराया। ठीक है, तो Indian in, Indians men's football team की बात कर रहे हैं, अंडर 19 सैफ चैंपियनशिप भारत ने जीत लिया दोस्तों। हाँ देखिए क्या है पूरा मसला बेटा, देखिए तो India won the South Asian Football Federation under 19 championship SAFF, South Asian Football Federation under 19 championship after defeating Pakistan 3-0 in dominating display in the final at the at the कहां पे दशरथ रंगशाला स्टेडियम इन काठमांडू नेपाल दोस्तों। यानी गाइस आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि सैफ अंडर 19 फुटबॉल चैंपियनशिप कहां पर हुआ था, नेपाल में दोस्तों।
और यहाँ दोस्तों फाइनल मैच दशरथ रंगशाला स्टेडियम में हुआ था, जहां पर इंडिया ने पाकिस्तान को फाइनल में हरा दिया। ठीक है देखिए तो winner of the SAFF under 19 championship, इनके नाम बड़े अजीब है दोस्तों। देखो मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर दोस्तों, ये कौन बने बेटा? ये बने हैं मंग, मंगले मंगले थांग, मंगले थांग किपजेन इंडिया के हैं दोस्तों। Top scorer of the tournament guys, तीन लोग हैं दोस्तों जिन्होंने तीन तीन गोल मारे हैं, तीन लोग हैं जिन्होंने थ्री थ्री गोल बेटा मारे हैं, देख लीजिए। तो एक है बेटा इंडिया से, कौन है? इनका नाम है ग्वांगसर गोये गोयरे, भूटान के हैं जिगमे नामग्याल, और नेपाल से हैं समीर तमांग। ये तीनों बेटा क्या है, टॉप स्कोरर हैं। इन्होंने तीनों ने मिलकर तीन तीन गोल बेटा मारे। एंड गाइस बेस्ट गोलकीपर दोस्तों ये मिला अवार्ड लियोनेल डेरिल रिमे रिमेई को, इंडिया से है दोस्तों। ये ये नाम याद करना आपके लिए काफी टफ टास्क होगा, ठीक है। तो मैं तो बोलूंगा आप कम से कम ये नाम और ये नाम तो पढ़ ही लीजिएगा। सैफ हुआ था बट सैफ ही अंडर 19 है बेवकूफ़ों, सैफ अंडर 19 की बात हम कर रहे हैं अभी। तो कौन है ये? हरीश। सैफ अंडर 19 करना है बेटा, इसलिए कहते हैं पढ़ाई पर ध्यान दो थोड़ा सा हरीश। हाँ चलो भाई आगे बढ़ते हैं दोस्तों। About the SAFF under nine championship दोस्तों, ये सर पांचवा एडिशन था दोस्तों, छह टीम खेली बेटा, विनर इंडिया, रनर पाकिस्तान, और इवेंट नेपाल में आपका हुआ था दोस्तों, नेपाल में। तो सैफ अंडर नाइनटीन चैंपियनशिप पांचवा एडिशन दोस्तों हुआ था, इंडिया इसमें जीती बेटा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे आपसे अवार्ड एंड ऑनर की दोस्तों, जहां पे हमारे पास आपके लिए इंफॉर्मेशन सुधा मूर्ति, जानते हैं इनके बारे में? Sudha Murty the first women to get global Indian award दोस्तों। तो बेटा सुधा मूर्ति ये पहली महिला है जिन्हें ग्लोबल ग्लोबल इंडियन अवार्ड मिला है। सुधा मूर्ति ये फर्स्ट फीमेल है जिन्हें ग्लोबल इंडियन अवार्ड मिला है दोस्तों। मजे की बात देखो ये अवार्ड कौन दिया है, देखो ध्यान से, Sudha Murty is the first women to receive the global Indian award, ठीक है। The award is given annually by the Canada India Foundation to prominent Indians who have excellence excelled in the their respective field दोस्तों। देखो तुम यहाँ बेटा क्या बात कर रहे हैं, ग्लोबल इंडियन अवार्ड की, और ये जो अवार्ड है ये हर साल कनाडा इंडिया फाउंडेशन देता है दोस्तों, ऐसे भारतीयों को जो अपने अपने फील्ड में काफी अच्छे होते हैं। कनाडा इंडिया फाउंडेशन हर साल ये अवार्ड देता है दोस्तों, ठीक है। आगे देखिए, Murthy is a renowned author, philanthropist and the wife of the Infosys co founder N R Narayan Murthy दोस्तों। तो भाई सुधा मूर्ति एक लेखिका है, परोपकारी हैं, दान देती हैं, और ये इन्फोसिस के सह संस्थापक एन आर नारायण मूर्ति की वाइफ है दोस्तों, ठीक है। तो शी है, she was honoured with the award a grand Indo Canadian gala in the Toronto दोस्तों। तो टोरंटो में इनको ये अवार्ड दिया गया दोस्तों।
ठीक है, फिर से आप लोग देख लीजिए कि हम क्या बात कर रहे हैं। तो सुधा मूर्ति पहली महिला बनी है जिन्हें ग्लोबल इंडियन का अवार्ड मिला है। ये अवार्ड कनाडा इंडिया फाउंडेशन हर साल देता है दोस्तों। फिर क्या बोला गया, सुधा मूर्ति एक ऑथर है, परोपकारी महिला है और ये नारायण मूर्ति की वाइफ भी है दोस्तों, और इनको ये अवार्ड टोरंटो में दिया जाएगा। यही पूरी इंफॉर्मेशन आपके सामने है गाइस। तो ये हमारे सामने पहला पॉइंट है गाइस। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इंफॉर्मेशन दोस्तों, ग्लोबल इंडियन अवार्ड। देखिए दोस्तों, ये अवार्ड स्टार्ट हुआ था 2008 में, ठीक है। इसकी प्राइस मनी है पचास हजार dollar, given by Canada India Foundation. First winner दोस्तों ये कौन है? ये है सैम पित्रोदा। जानते हैं इनके बारे में? सैम पित्रोदा जानते हैं इनके बारे में? हुआ तो हुआ, सुना कभी आपने कभी इनके बारे में? नहीं सुना है, कोई बात नहीं, कभी सर्च करना इनके बारे में, ठीक है। लास्ट विनर तो लास्ट विनर तो 2019 में दोस्तों लास्ट विनर थे honourable Stephen Harper, former prime minister of Canada दोस्तों। तो लास्ट विनर 19 में, मतलब उसके बाद ये अवार्ड नहीं दिया गया था कोविड की वजह से। तो Stephen Harper the former former PM of the Canada, तो इनको दोस्तों ये अवार्ड मिला था, ठीक है। तो देख लीजिए, आगे बढ़ते हैं भाई लोग। अब दोस्तों बात करेंगे डिफेंस न्यूज की। डिफेंस में पहली इंफॉर्मेशन आपके लिए देखिए यहाँ पे देखिए, तो Indian air force to induct Astra BVR air to air missile. दोस्तों इसका मतलब क्या है? तो इंडियन एयरफोर्स ने कह दिया कि हम अस्त्र बीवीआर मिसाइल जो है उसे हम इंडक्ट करेंगे बेटा। देखो क्या लिखा है, अस्त्र बीवीआर दोस्तों, इसका बेटा मतलब क्या होता है, बीवीआर बियॉन्ड विजुअल। दोस्तों इसका मतलब जैसे फॉर एग्जांपल देखो, पहली बात तो क्या है, ये आपका air to air missile guys. तो एयर टू एयर मिसाइल का मतलब दोस्तों ये हमारे देश के जो फाइटर एयरक्राफ्ट हैं उनमें बेटा ये इंडक्ट किया जाएगा। यानी गाइस ये जो मिसाइल है ये फाइटर एयरक्राफ्ट से बेटा चलाया जाता है हवा में ही, यानी आपके दुश्मन जो एयरक्राफ्ट हैं उनको गिराने के लिए, एयरक्राफ्ट हो गया, हेलीकॉप्टर हो गया, तो ये एयर टू एयर मिसाइल है। बियॉन्ड विजुअल रेंज दोस्तों, इसका बेटा मतलब क्या हुआ, देखिए जैसे मान लो भाई आपकी एयरक्राफ्ट है गाइस और एक एयरक्राफ्ट आगे है दोस्तों, जब आपको दिख नहीं रही है, आपको दिख नहीं रही है, तब भी आप जब ये मिसाइल बेटा चलाएंगे तो ये मिसाइल बेटा क्या है, जाके इसे हिट करेगी दोस्तों। ये बियॉन्ड विजुअल रेंज मतलब यानी जो आंख से दिख भी नहीं रहा बेटा, तो उस टारगेट को ये बेटा ध्वस्त कर सकती है। अस्त्र बीवीआर मिसाइल ये एयर टू एयर मिसाइल है। ध्यान दो, आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है किसी मिसाइल के बारे में, ये कैसी मिसाइल है, तो ये एयर टू एयर मिसाइल है बेटा, ठीक है। देखो तो क्या बेटा पूरी इंफॉर्मेशन है, ध्यान से देखिए यहाँ पे। तो इंडियन एयरफोर्स ने बेटा कह दिया कि वो इंडक्ट करेंगे the Astra beyond visual range air to air missile by end of the तेईस, यानी इस साल के अंत तक ये अस्त्र मिसाइल को बेटा ले लिया जाएगा वो एयरफोर्स में।
ठीक है इस, और क्या बोला गया देखिए, the Astra is the first BVR air to air missile design develop and manufacture by the Indian aerospace industry. कहने का मतलब, कहने का मतलब जो अस्त्र मिसाइल है दोस्तों ये पहली बार भारत में बनी है और भारतीय वायुसेना के लिए बनी है दोस्तों, पहली बार Astra BVR air to air missile दोस्तों। इसके पहले से हम इंपोर्ट करते थे, अभी हमने खुद का बनाया अपना अस्त्र मिसाइल। ठीक है, इस अब देखिए क्या बोला गया, the IAF has placed two contract with the Bharat Dynamics Limited. तो इसका मतलब आपके एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछेगा, अस्त्र मिसाइल को भारत में कौन बनाता है बेटा? आंसर आपके सामने, Bharat Dynamics Limited, Bharat Dynamics Limited दोस्तों। ठीक है, तो आपको मैंने कई सारे आंसर दिए। पहला, अस्त्र मिसाइल कैसा मिसाइल है? ये BVR air to air missile है दोस्तों, पहला पॉइंट। इस साल की लास्ट तक ये ऐड हो जाएगा सेना में। ठीक है, फिर बेटा क्या बोला गया कि भाई इंडियन एयरफोर्स ने किससे कॉन्ट्रैक्ट किया इसके लिए? तो इन, तो, अ, भारत डायनामिक्स लिमिटेड से। एक क्वेश्चन का आंसर ये दोस्तों। आगे देखिए क्या बोला गया, the missile will also be integrated with the Dassault Mirage, Tejas और MiG 29 fighters in the future दोस्तों। इसका मतलब बेटा, इसका मतलब जो आपका ये जो अस्त्र मिसाइल है ये भविष्य में तेजस के साथ, मिराज के साथ और मिग 29 इन एयरक्राफ्ट में ऐड किया जाएगा दोस्तों। तो मतलब एयरक्राफ्ट भी हमारे साथ रेडी है कि इनसे हम ऐड करेंगे बेटा इसमें, हाँ। तो ये पॉइंट हमारे सामने हो गया। ठीक है इस, और इसमें कुछ पढ़ना था और भी। The Astra is a state of the art missile with a range of the over 100 kilometre and design to engage and destroy highly manoeuvrable supersonic aerial target दोस्तों। इसका मतलब बेटा, इसका मतलब बेटा अस्त्र की रेंज है 100 किलोमीटर और ये दोस्तों आपके रेंज में जो नहीं है मतलब टारगेट, उनको भी ये ध्वस्त कर सकता है। तो ये बात हो रही है। तो यहाँ पे गाइस पूरी पॉइंट हो गई। तो कैसे पढ़ना आपको वो देख लीजिए दोस्तों, कैसे पढ़ना है। तो यहाँ पे दोस्तों हम अस्त्र की बात कर रहे हैं, अस्त्र मिसाइल दोस्तों। तो ये आपकी बीवीआर मिसाइल है और ये एयर टू एयर मिसाइल है दोस्तों। ठीक है, तो ये आपके एंड ऑफ 2023 में हमारे एयरफोर्स में शामिल हो जाएगा दोस्तों। इसे कौन कर रहा है मैन्युफैक्चर बेटा? तो भारत डायनामिक्स लिमिटेड इसे करता है मैन्युफैक्चर। इसकी रेंज कितनी है बेटा? तो 100 किलोमीटर रेंज इसकी है। बस इतना ही पढ़ना है आपको, कुछ भी इसमें और इन्फॉर्मेशन है ही नहीं, इतना ही पढ़ना है बस आपको दोस्तों। ठीक है, एक बार देख लीजिए आप लोग भी किसमें लग गया, तो वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी मिग 29, मिराज 2000 और आपका तेजस, बस। ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अब नेक्स्ट इंफॉर्मेशन देखिए दोस्तों क्या बोला गया, साइंस एंड टेक्नोलॉजी दोस्तों। हाँ देखिए गाइस, पहली इंफॉर्मेशन हमारी दोस्तों, मलेरिया एक ऐसी बीमारी बेटा जो कि इवन भारत में काफ़ी होती है और पूरे दुनिया में होती है। लेकिन दोस्तों को पता है आज तक डब्ल्यू एच ओ ने केवल दो वैक्सीन को अप्रूव किया है फॉर द मलेरिया।
एक वैक्सीन एक साल पहले की बात है, और अब दूसरी वैक्सीन बेटा डब्ल्यू एच ओ ने प्रूव किया कि हाँ ये मलेरिया की वैक्सीन है। दोस्तों मैंने अपना करियर शुरू किया था फार्मा से ही दोस्तों, और पता है हमारी कंपनी बेटा मलेरिया की वैक्सीन आती थी जिसकी सबसे ज़्यादा सेल थी हमारी दोस्तों। तो मलेरिया की वैक्सीन भारत में बहुत चलती है और पूरी दुनिया में चलती है, लेकिन डब्ल्यू एच ओ रिकमेंडेड केवल दो ही वैक्सीन है। देखिए दोस्तों क्या बोला गया, W H O recommended malaria vaccine made by the Oxford and the Serum दोस्तों, भारत कंपनी, ठीक है। तो ऑक्सफोर्ड एंड सीरम इन लोगों ने बेटा मलेरिया की वैक्सीन बनाई है जिसे डब्ल्यू एच ओ ने रिकमेंड कर दिया कि हाँ ये रिकमेंडेड है दोस्तों। ऑक्सफोर्ड एंड सीरम ने मिलकर बेटा डेवलप की है। ध्यान से ये न्यूज इंपॉर्टेंट है बेटा। हाँ देखिए दोस्तों क्या हम बात कर रहे हैं, the W H O recommended, the W H O recommended the use of the, देखो ये R twenty one matrix M malaria vaccine, ये नाम है बेटा R twenty one matrix malaria vaccine, R twenty one matrix malaria vaccine दोस्तों, हाँ ये नाम है, develop by the Oxford University and the Serum दोस्तों, ठीक। तो डब्ल्यू एच ओ ने दुनिया की दूसरी मलेरिया वैक्सीन बेटा अप्रूव कर दी है जिसका नाम होगा R twenty one matrix malaria vaccine, develop by the Oxford University and Serum, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों क्या बोला गया, this is the second malaria vaccine to be recommended by the W H O and the first that can be use for the children of all age दोस्तों। और ये पहली वैक्सीन बच्चों के लिए, मतलब इसके पहले जो वैक्सीन मतलब रिकमेंड की थी बच्चों के लिए नहीं था बेटा, यानी डब्ल्यू एच ओ द्वारा रिकमेंडेड ये ये दूसरी वैक्सीन है, लेकिन बच्चों के लिए पहली वैक्सीन है दोस्तों, ठीक है। और देखिएगा इस क्या बात है यहाँ पे, the vaccine is expected to be rolled out to children in malaria endemic countries in the mid twenty four, यानी गाइस ऐसे देश जहां पे मलेरिया है तो ये वैक्सीन 24 तक दोस्तों आ जाएगी बच्चों के लिए भी। तो ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है बस। तो आपको ध्यान देना है कि डब्ल्यू एच ओ ने दुनिया की दूसरी मलेरिया वैक्सीन अप्रूव कर दी है दोस्तों, जिसका नाम क्या है, R twenty one matrix malaria vaccine, develop by the Oxford University and the Serum. और ये दुनिया की दूसरी वैक्सीन होगी, बच्चों के लिए पहली वैक्सीन होगी, ठीक है। तो ये पॉइंट हमारे सामने दोस्तों है, ठीक है। आगे बढ़े दोस्तों, फेस्टिवल देखिए, श्री नारायण राणे अनवेल द खादी महोत्सव 2023 अमित, ठीक है देखिए, तो खादी महोत्सव की हम बात कर रहे हैं, तो खादी महोत्सव बेटा कहां पर हुआ, ये कौन है दोस्तों, ये है नारायण राणे, ये बेटा मिनिस्टर है, कैबिनेट मिनिस्टर फॉर एमएसएमई। तो बेटा इन्होंने खादी महोत्सव का इनॉग्रेशन किया मुंबई में दोस्तों। हाँ इतना ही पढ़ना है बस आपको। देखिए तो यूनियन मिनिस्टर फॉर एमएसएमई, ठीक है, mister Narayan Rane ji, flag off the Khadi Yatra, Khadi Yatra and the Khadi Mahotsav schedule in Mumbai दोस्तों। तो खादी यात्रा एंड खादी महोत्सव मुंबई में हो रहा बेटा event, launch by the union minister for MSME mister Rane ji.
तो खादी यात्रा, खादी महोत्सव बेटा कहाँ पर हुआ? मुंबई में हुआ, ऐसे आपको याद रखना है दोस्तों। उसके बाद रिसेंट फेस्टिवल गाइस, जैसे फॉर एग्जांपल हमने कल आपको पढ़ाया था fourth edition of the Indo Latin American culture festival बेटा ये दिल्ली में हुआ दोस्तों। पितृपक्ष गया पटना। कर्मा फेस्टिवल दोस्तों झारखंड में हुआ। India first light house festival ये गोवा के फोर्ट अगुआडा में हुआ। तो ये सब याद कर लीजिएगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। ऑबिचुरीज गाइस देखिए, मतलब किसी फेमस पर्सनालिटी की मृत्यु। दोस्तों अमर अकबर एंथोनी की जो राइटर थे, नाम है प्रयागराज, पास अवे दोस्तों। ठीक, तो हमारे देश में अमिताभ बच्चन के लिए कई सारी मूवी लिखने वाले मिस्टर प्रयागराज, इनका निधन हो गया दोस्तों। पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे देखिए भाई। तो veteran screen writer Prayagraj ji, known for his contribution to iconic Amitabh Bachchan starrer has pass away दोस्तों। तो अमिताभ बच्चन के लिए बहुत सारी इनकी फिल्म के बहुत सारी फिल्म लिखने वाले स्क्रीन राइटर प्रयागराज का निधन बेटा हो गया। ठीक है, तो एक पॉइंट ये है हमारे पास। देखिए Prayagraj who had more than hundred films to his credit was popular for his work in film like Amar Akbar Anthony, Naseeb and Coolie. तो इनकी कुछ जो मूवी है, जो मेन मूवी है, ये नसीब है, कूली है और अमर अकबर एंथोनी है। तो गाइस ये कुछ इनकी मतलब बढ़िया मूवी है, इन्होंने सौ फिल्म में काम किया, उसमें कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे हम दे रहे हैं। ठीक है, तो he was awarded the Padma Shri award in 2002 for his contribution to Indian cinema. तो 2002 में इन्हें पद्मश्री का अवार्ड दिया गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, वर्ल्ड नेचर डे ये थर्ड अक्टूबर को सेलिब्रेट किया गया। देखिए दोस्तों, तो third October world nature day, theme भी है इसकी forest and livelihood sustaining people and planet. ठीक है, forest and livelihood sustaining people and planet, ये इसकी थीम है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, world space week, world space week ये अक्टूबर चार से लेकर दस तक बेटा मनाया जाएगा। हाँ देखिए दोस्तों, तो अक्टूबर चार से लेकर दस तक हम क्या मनाएंगे? वर्ल्ड स्पेस वीक। इसकी भी थीम है स्पेस एंड एंटरप्रेन्योरशिप। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहां पर हमने डेज के बारे में पढ़ाया आपको। देखिए first October international day of older person, second October दोस्तों यानी कि first Monday of October world habitat day, and second October international day of non violence दोस्तों। ठीक है, चलिए गाइस अब स्टेट की बात करते हैं दोस्तों। तो Tripura became the fourth state, Tripura became the fourth state in India to introduce the e cabinet system दोस्तों। तो बेटा त्रिपुरा हमारे देश का दूसरा, सॉरी चौथा, चौथा और नॉर्थ ईस्ट का दूसरा, त्रिपुरा हमारे देश का चौथा और नॉर्थ ईस्ट का दूसरा स्टेट बेटा बन गया जिसने अपने कैबिनेट के काम को इलेक्ट्रॉनिक ई कर दिया दोस्तों। पूरी इंफॉर्मेशन देखिए बेटा यहाँ पर। तो Tripura became the fourth state in India to introduce an e cabinet system.
ठीक है। The Chief Minister of Tripura Doctor Manik Saha launch the system to promote digital infrastructure, वही है मतलब। तो मानिक साहा जी ने बेटा ई कैबिनेट कर दिया है। अब देखिए, with this Tripura has become the fourth state in India after Uttarakhand, Uttar Pradesh, Arunachal Pradesh and second state in the North East दोस्तों, क्योंकि इसके बाद ये दूसरा स्टेट बेटा बन गया to implement the e cabinet system. What is the meaning of e cabinet बेटा? देखिए, the e cabinet system is a paperless system for conducting cabinet meeting दोस्तों। हाँ ठीक है, मेरे ख्याल से कॉन्सेप्ट क्लियर आपको हो गया होगा। तो त्रिपुरा पूरे देश का चौथा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश दोस्तों, और नॉर्थ ईस्ट का दोस्तों दूसरा स्टेट बन गया है जहां पे ई कैबिनेट सिस्टम है, मतलब कैबिनेट की मीटिंग पूरी ऑनलाइन कर दी गई दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पे गाइस हमारी इंफॉर्मेशन खत्म हो जाएगी। देखिए, Tripura capital Agartala, chief minister Manik Saha ji, governor Satyadev Narayan Arya ji दोस्तों, एंड नेशनल पार्क दो हैं, क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क और राजबारी नेशनल पार्क दोस्तों, ये दो नेशनल पार्क यहाँ पे हैं गाइस। ठीक है भाई लोग, चलिए अब लास्ट इंफॉर्मेशन गाइस। तो आज दिन के 12 बजे हम आपसे मिल रहे हैं, 12 से 3 दोस्तों, मैराथन क्लास के लिए current affairs रिवीजन क्लास। तो इस क्लास में आप आएंगे, एग्जाम देना है तो आपको, ठीक है दोस्तों। चलिए थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीक।